मैं एक फेयर वैल्यू देखता हूँ कि प्रॉफिट्स कितने होंगे, कैश कितना आएगा और अर्निंग ट्रिगर प्ले आउट हो चुका है कि अभी और है। अब फॉर एग्जांपल इसी स्टॉक के अंदर आ, इनका जो कैपेसिटी है वो 400 टन पर थी, अब नई फर्नेस आई है तो हज़ार टन पर एनम की कैपेसिटी हो गई है।
हम्म।
अगर आप रीसेंट कॉन कॉल पढ़ोगे तो उसके अंदर जो गैस प्राइसेस हैं वो उसको हटा के इन्होंने फर्नेस ऑयल यूज़ करा था तो गैस की मार्जिन थोड़े स्टेबल रहे इनके, बट मार्जिन कम जा रहे हैं क्योंकि ड्यूटी चली गई है। और जो इन्होंने जर्मनी में प्लांट एक्वायर करा है उसको ये second quarter first quarter Q one में uh, अभी जो आएगा नेक्स्ट ईयर का, तो अप्रैल से लेके जून के बीच में बंद कर देंगे।
एक और Face2Face के वीडियो में दोस्तों आपका स्वागत है। इस बार investing के बारे में बात करेंगे, पर्टिकुलरली इस बार फोकस करेंगे कि कैसे कंपनीज जिनमें आप इन्वेस्ट करते हैं हमको बेवकूफ़ बनाती है, कैसे हम आइडेंटिफाई करें कुछ रेड फ्लैग्स कंपनी के अंदर में कि कुछ तो गड़बड़ है, इसमें मेरे को इन्वेस्ट नहीं करना है। जनरली क्या होता है कि investing प्रोसेस कैसे रन होती है कि फलाना आदमी हमको बता देता है इन्वेस्ट करने के लिए और हम कर देते हैं, लेकिन हम अपनी सोच इस पर नहीं लगाते हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि हम investing जर्नी को समझें और कंपनीज के जो आउटलायर इवेंट्स हैं जिनसे हमको शायद एक शक आने लग जाए कि ये कंपनी कुछ तो गड़बड़ कर रही है, ये हम समझ पाएँ। आज का ये जो वीडियो होने वाला है दोस्तों बहुत लंबा चलेगा और मैं एक्चुअली इसको रोकना नहीं चाहता हूँ। अगर ये चार घंटा पाँच घंटा भी चले ना तो मैं चलाना चाहता हूँ, देखते हैं क्या होता है, क्योंकि आज का ये वीडियो में investing प्रोसेस का इतना डीप अंडरस्टैंडिंग हमको मिलने वाला है इतनी सरल लैंग्वेज में कि आप एक्चुअल में, मैं क्लेम करता हूँ लास्ट तक देखेंगे ना तो बहुत अच्छे इन्वेस्टर बन जाएंगे और आपका जो शेयर बाजार में इन्वेस्ट करने का जो एक प्रोसेस है वो बहुत रिफाइन होगा और आपको मज़ा आएगा ये जर्नी जीने में भी। सो, इस Face2Face के अंदर में मैं welcome करना चाहूँगा उनको जिन्होंने अपनी आइडेंटिटी को छिपा के रखा है और मैंने पकड़ लिया उनको कि नहीं, आपको सामने आना पड़ेगा because the knowledge which you have has to reach to wider audience. So let me welcome for this face to face Tariq. Hello, good morning Tariq.
Hello sir, good morning.
मैं आना आपका फैन हूँ।
जी
जो प्रोसेस आप Twitter पे पोस्ट करते हैं, जो डेटा ओरिएंटेड आपकी बातें होती है, लॉजिक होती है, इट इज़ कमेंडेबल। मैं भी एक डेटा, you know, academic background मेरा वैसा है कि डेटा मुझे एक्साइट करता है।
जी
मैंने देखा आपके अंदर में भी वो एक्साइटमेंट होती है जब आप डेटा ओरिएंटेड कुछ बात जस्टिफाई करते हैं।
जी
तो थोड़ा आपके बारे में बताइए, क्यों इतना डेटा फोकस है, आपका बैकग्राउंड क्या है, आप कहाँ कुछ काम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं अभी, and why you are so good in this.
जी Ji sir, तो आ, मैं डेटा एनालिटिक्स प्रोफेशन है मेरा, तो अभी दस साल हो गए काम करते करते, तो वो पूरा डेटा बैकग्राउंड है मेरा, एनालिटिक्स, मशीन लर्निंग वगैरह, तो उसके अंदर इसलिए मतलब थोड़ा बहुत स्पिल होता है डेटा investing के अंदर भी वही स्टाइल है डेटा का। और फिर नैरेटिव्स बहुत ज़्यादा होते हैं investing के अंदर, बट डेटा से पता चल जाता है कि नैरेटिव सही हैं कि गलत हैं।
हम्म।
तो इसलिए डे, डेटा में मतलब मुझे ऑटोमेटिकली आराम से मतलब समझ में आ जाता है, इसलिए उस, उसी वही स्टाइल है।
सही है।
जी।
तो मुकेश अंबानी साहब ने कहा था ना कि data is a new oil, तो आप पूरा ऑयल डिस्कवरी प्रोसेस पे लगे हुए रहते हैं, हाँ, <laughs> डेटा में डुबकी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो ये process is it is it easier for a normal person to learn?
हाँ, क्योंकि आजकल मतलब एक तो जैसे सर्विस है, StockEdge और इतनी सारी सर्विसेज हैं, उससे डेटा आपको बहुत ईजिली अवेलेबल है। ये चीज़ मतलब छः साल पहले भी काफ़ी मुश्किल थी।
Hmm
आ, तो आज के टाइम पे अगर आपको पता है क्या देखना है और किधर कैसे देखना है, कैसे कनेक्ट करना है, अगर आप वो स्किल सीख जाओगे तो आ, मतलब इतना मुश्किल नहीं है किसी के लिए भी, क्योंकि जो हार्ड प्रोसेस है वो ऑलरेडी इन सर्विसेज ने और इन टूल्स ने ऑलरेडी कर रखा है।
hmm
आ, बाकी अगर आप ज़रा सा आपने लर्न करा तो आराम से हो सकता है।
सही है। और आप you are also doing post graduation in data, I think post graduation आपने कर ली है
ji. पो पोस्ट ग्रेजुएशन मैंने कंप्लीट कर लिया है, मैं अपना मास्टर्स कर रहा हूँ मशीन लर्निंग के अंदर।
क्या, और आप काम भी कर रहे हैं। आप बहुत ही एक रेपुटेड कंपनी में, we don't have to use the name, but काफ़ी रेपुटेड कंपनी में आप डेटा एनालिस्ट भी हैं और मास्टर्स कर रहे हैं।
जी। या जी।
मतलब ये तो वो बात होगी जो कहते हैं ना कि शर्मा जी का बेटा, लो आइडियल जो बोलते हैं ना कि देख क्या क्या कर रहा है, तू क्या कर रहा है, तो you are actually a role model for lot of people.
हाँ। Role model तो पता नहीं, बट मैंने लाइफ में हमेशा हार्ड वर्क कभी वेस्ट नहीं जाता, तो वही मोटो से ही अपना काम करा है कि मेहनत करोगे तो आज अगर काम नहीं आया तो शायद दो साल बाद काम आ जाएगा।
Hmm सही बात है। सो Tariq काफ़ी लिटरेचर्स भी लिखते हैं, uh, इनका ब्लॉग है, उस पर भी बात करेंगे अपने आप क्या क्या लिख रहे हैं। और इन्होंने एक प्रेजेंटेशन बनाया है विच हैज़ कंप्लीट प्रोसेस और बहुत डीप डाइव उस प्रोसेस के अंदर में हम करने वाले हैं आपके साथ।
जी।
सो प्रेजेंटेशन पे चले, चलिए आइए डिस्कशन चालू करते हैं।
ठीक, हाँ चलो, हाँ
तो पहले आपके बारे में और जानते हैं। आपने एक स्लाइड बना रखी है बड़ी प्यारी सी, let us go through that slide.
ठीक है जी, ठीक है। तो बिफोर लाइक हम चलते हैं तो डिस्क्लेमर स्टैंडर्ड है कि कोई भी स्टॉक डिस्कस करते हैं शायद मेरा पोजीशन हो सकता है, मेरा कोई सेबी का रजिस्ट्रेशन नहीं है, तो प्लीज़ मेरी मतलब जो भी डिस्कस करूँ उस पर आप एक्ट मत करिए और एक फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट करिए।
Hmm हम्म
तो अपनी पहली जर्नी बता देता हूँ मैं आपको। तो मेरी जर्नी कोई बहुत बड़ी नहीं है, काफ़ी यंग रहा इन्वेस्टर है, और काफ़ी काफ़ी शॉर्ट जर्नी है। तो 2013 में मेरा सेकेंड ईयर चल रहा था कॉलेज का, तो उधर मेरी इंटर्नशिप में मैंने गोल्डमैन में सेलेक्ट हो गया था, goldman sachs में।
अच्छा।
तो वहाँ पर मतलब बचपन से ड्रीम था कॉलेज ज्वाइन करते ही कि वहाँ पर जाके इन्वेस्टमेंट बैंक में काम करेंगे, तो लकीली सेलेक्ट हो गया था। तो वहाँ पर इंटर्नशिप करी, जो स्टाइपेंड था उससे लेके मैंने अपनी मतलब फर्स्ट सैलरी से पूरा इन्वेस्ट कर करा है।
हम्म अच्छा।
और 2019 तक, क्योंकि इन्वेस्टमेंट बैंक में काम करते बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं कि आप डायरेक्ट स्टॉक्स में इन्वेस्ट नहीं कर सकते, तो म्यूचुअल फंड्स में ही इन्वेस्ट करते रहा।
हम्म।
और वो जर्नी जो थी मेरी छः साढ़े छः साल की, वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट थी, क्योंकि उसके अंदर एक तो कॉर्पस बना मेरा इन्वेस्ट करने के लिए, जो कि बहुत ज़रूरी होता है। काफ़ी ज़्यादा लोग मतलब स्टार्टिंग से ही अगर आप डायरेक्ट स्टॉक में जाओगे बिना सोच समझ के, तो शायद आपका कॉर्पस बनने में प्रॉब्लम होगा, क्योंकि लॉसेस भी होते हैं।
हम्म।
बट म्यूचुअल फंड में वो लॉस का प्रोबेबिलिटी कम है।
हम्म।
आ, तो हर साल जैसे जैसे इनकम बढ़ती थी वैसे वैसे मैंने अपना एसआईपी बढ़ाता गया। आ, तो उससे 2019 के एंड तक काफ़ी अच्छा कॉर्पस बना। आ, और मैं इस बीच में अपना सीएफए कर रहा था, रिसर्च कर सीख रहा था, बाकी कैसे रिसर्च करी जाती है कंपनी, इंडिया मार्केट में क्या हो रहा है, वर्ल्ड में क्या हो रहा है। तो जॉब भी वैसे थी, तो उससे काफ़ी हेल्प मिला। और फिर उसके अंदर जब जब मेरा लक था कि मुझे 2020 दिसंबर 2019 तक मैंने आ, मतलब माइंड बना लिया था कि मुझे गोल्डमैन से निकलना है।
हम्म।
आ, तो पता नहीं था कि कोविड का क्रैश आ जाएगा। हाँ, तो दिसंबर 2019 में सारा म्यूचुअल फंड बेच दिया था, क्योंकि गोल्डमैन से निकल रहे थे तो मार्केट में आप इन्वेस्ट कर सकते थे।
मतलब कैश में आ गए थे उस समय, मार्केट में इन्वेस्ट नहीं किया उस पैसे को?
कैश में आ गया था। उस पैसे को इन्वेस्ट नहीं करा क्योंकि फेबररी तक निकल रहा था मैं, तो फेबररी के बाद ही इन्वेस्ट कर सकता था मैं।
अच्छा।
तो मेरा last working day twenty eighth Feb था, और उस टाइम पे फर्स्ट मार्च से लेके वो मतलब क्रैश शुरू हो गया।
अच्छा।
तो मैंने मिड मार्च से बाय करना शुरू करा, मिड अप्रैल तक ज़्यादातर बाय कर लिया था।
हाँ।
तो वो लक था मेरा, मतलब कोई भी प्लान नहीं, प्योर लक था कि बॉटम पे पकड़ा मार्केट। और फिर उसके बाद जो भी सीखा था पिछले छः साल में, वहाँ से लेके करा इन्वेस्ट, तो बाकी के दो दो साल तीन साल काफ़ी अच्छे रहे।
सही है।
जी।
तो इसमें मुझे एक इंटरेस्टिंग चीज़ नज़र आ रही है कि आपने पहला पाँच छः साल म्यूचुअल फंड को दिया, तो मैं उस पर थोड़ा और डीप जाऊंगा आपके साथ कि उस वो आपने रीज़न तो कुछ और था कि भाई आप डायरेक्ट नहीं कर पा रहे थे इसलिए आपने म्यूचुअल फंड की, but can you also suggest to people कि जब आप इक्विटी में आ रहे हो तो इट्स गुड आइडिया कि म्यूचुअल फंड से आओ, स्टार्ट करो, फील लो और फिर उसके बाद डायरेक्ट इक्विटी में जंप करो, और वो कितना टाइम तक होना चाहिए मिनिमम?
जी। बिल्कुल। सो उसके अंदर टाइम आप पे डिपेंड करता है, और मैं मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि जब आप यंग हो करियर पे तो आपको करियर पे फोकस करना चाहिए।
हम्म।
मेरा सबसे अच्छा रिटर्न रहा है क्योंकि मैंने छः पिछले आठ साल में अपनी स्किल्स पे फोकस करा है।
हम्म।
तो मेरी जॉब की ग्रोथ, मेरी सैलरी ग्रोथ बहुत अच्छी रही है, क्योंकि मेरे साथ हर बार स्किल्स ऊपर जा रही थी, काम पे फोकस था, तो जॉब पे प्रमोशंस भी अच्छी हुई, करियर ट्रैजेक्टरी भी अच्छी है, तो उसकी वजह से कॉर्पस बना। और जब आपका अच्छा कॉर्पस बना है और आप टाइम लगा रहे हो सीखने में, और म्यूचुअल फंड में भी ऐसा नहीं है कि आपको कम रिटर्न मिलेंगे।
हम्म।
कि मैं जब रिसर्च करता था तो मुझे पता था कि यूएस के टेक्नोलॉजी स्टॉक्स अच्छे कर रहे हैं, यूएस की मार्केट अच्छी कर कर रही है, तो इंडिया के अंदर टाटा टेक्नोलॉजी फंड है, मोतीलाल ओसवाल का नैस्डैक फंड आया 2015 में, और मैं ई एल एस एस का भी इन्वेस्ट करता था, पर्सनल फाइनेंस सीखा मैंने बैठ के कि कैसे मैनेज करा जाता है सारा।
हम्म। हम्म हम्म।
तो ई एल एस एस में मेरा एक्सिस जो फंड है म्यूचुअल फंड, उसका भी 19% क्या कर रहा है, क्योंकि वो भी इसलिए क्योंकि हर साल में अपना जैसे जैसे इनकम बढ़ती थी वैसे वैसे मैं अपनी एस आई पी भी बढ़ा दिया करता था।
हम्म हम्म
तो वो छः सात साल में अच्छा खासा कॉर्पस बना और उससे ड्रॉ डाउन वगैरह भी कम हुए। आप बहुत बैठ के मतलब सीख जाते हो, आपको टाइम मिलता है अपनी स्किल्स बढ़ाने में, मार्केट समझने में, और उससे फ़ायदा रहा है। तो मेरी एडवाइस ज़्यादातर लोगों को ये होती है कि आप म्यूचुअल फंड से स्टार्ट कीजिए, अगर आपको कुछ भी नहीं पता तो इंडेक्स फंड से स्टार्ट कीजिए और फिर टाइम लगाइए मार्केट को सीखने में डायरेक्ट सोर्सेज से, जैसे सी एफ ए की बुक्स हुई, अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखा है तो सी एम टी की बुक्स हुई।
हम्म।
तो ज़रूरी नहीं है कि आपको ये चार्टर करने हैं, एग्ज़ाम देने हैं, बुक्स उठा लीजिए और बुक्स पढ़िए, उसमें ही काफ़ी ज़्यादा वो है।
सही बात है।
जी।
So you as an individual you are your biggest equity. तो पहले अपने ऊपर इन्वेस्ट करो, that is the equity investment you can start off with.
यस। ji, हाँ, हाँ।
Very interesting. तो ये जो क्रैश में आपने पैसे डाले, तो से आपके पास हंड्रेड रुपीस थे, तो क्रैश में आपने पूरा हंड्रेड डाल दिया था एक बार में?
नहीं, एक बार में नहीं डाला था मैंने, मिड मार्च से स्टार्ट करा, एंड ऑफ अप्रैल तक मैंने 80-85 तक डाल दिया था, क्योंकि
Okay, and at any at any point of time आप कैश में रहते, इतना बारह तेरह परसेंट कैश रहता है आपके पास?
हाँ उस टाइम पे मैं कम कर रहा था, मतलब मई के एंड तक तो मैंने पूरा कम कर दिया था क्योंकि मार्केट फिर रिवर्स हो गई थी।
राइट।
आ, और यूजुअली मैं 10% कैश बना के चलता हूँ अब, क्योंकि आ, मैं उसे बेयर मार्केट फंड बोलता हूँ कि अगर मार्केट में कभी भी क्रैश आया तो आपके पास बाइंग पावर होनी चाहिए।
अच्छा। हम्म हम्म
आप अगर उस अपॉर्चुनिटी का एडवांटेज नहीं ले पाए तो वो क्रैश आपके लिए फालतू है।
हम्म हम्म। एक्चुअली हम लोग ये सब बातें डिस्कस करेंगे कि एग्जिट वगैरह आप कैसे करते हो while we continue with the presentation.
ji.
So आप आगे बढ़िए।
जी।
ये आपने invest karo india डॉट सबस्टैक कब चालू किया?
ये मैंने चालू करा था 2020 दिसंबर में, और मतलब ये खुद के लिए वो था कि खुद का ब्लॉग लिखने के लिए कि जब मैं लिखता हूँ तो मुझे क्या सोच थी उस टाइम पे लिखने पे, अपना खुद का मिस्टेक वगैरह हेल्प हो जाती है खुद तो पढ़ने पे, और एक सिस्टमेटिक तरीके से जो अगर रिसर्च करिए उसको खुद जब लिखते हैं तो जो थॉट्स होते हैं वो क्लियर हो जाते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
तो तब स्टार्ट करा था, बट फिर अब वो काफ़ी सोलह हज़ार लोग पढ़ सब्सक्राइबर्स हैं, बीस बीस हज़ार लोग पढ़ते रहते हैं जब भी मैं डालता हूँ, तो वो सही रहता है।
वाह, फैंटास्टिक। आई विश ये और ग्रो करे, because this is one tagline which I strongly believe is right. Invest karo india.
जी।
अब नहीं करोगे तो कब करोगे?
जी।
चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाँ, तो मेरा सो investing मैं स्पोर्ट की तरह देखता हूँ कि आपको स्किल्स इम्प्रूव करनी है आ, इसके अंदर, जैसे स्पोर्ट्स के अंदर आ, अगर कोई बैट्समैन है तो वो स्टेट लेवल के लिए खेल सकता है, सिटी के लिए खेल सकता है, नेशनल टीम में खेल सकता है, बट उसका वो अगर स्किल जब तक इम्प्रूव नहीं करेगा तब तक वो उधर तक नहीं पहुंच सकता।
हम्म हम्म
तो मेरे हिसाब से investing स्पोर्ट है।
हम्म
और investing के अंदर तीन मेन क्वेश्चंस होते हैं कि कब खरीदना है, आ, क्या खरीदना है और कब बेचना है।
क्या खरीदना है? हम्म।
इन तीन के अलावा investing के अंदर कोई क्वेश्चन नहीं है। तो ओवर टाइम मेरा ये तीन क्वेश्चन का प्रोसेस इवॉल्व कर रहा है। और आप मतलब अगर आप मुझसे चार साल बाद पूछोगे तो इसके अंदर और इवॉल्व हो चुका होगा।
हम्म।
बट मैं कैसे करता हूँ कि आ, क्या ख़रीदना है वो मेरा हमेशा फंडामेंटल एनालिसिस पे रहता है और मैं पूरी value chain पढ़ता हूँ।
हम्म।
अगर सोलर इंडस्ट्री है तो मैं पूरी सोलर इंडस्ट्री की value chain पढ़ूंगा, शिपिंग इंडस्ट्री के अंदर पूरी शिपिंग इंडस्ट्री की value chain पढ़ूंगा और बॉटम्स अप रहता है मेरा पूरा का पूरा। तो इसके अंदर मैं टेक्निकल्स यूज़ नहीं करता कि ब्रेकआउट्स या फिर सेटअप्स नहीं देखता मैं ज़्यादा। मैं पहले इंडस्ट्री पकड़ता हूँ कि इंडस्ट्री के अंदर क्या क्या कंपनीज़ हैं उनको ढूंढता हूँ, फिर उसके अंदर देखता हूँ कि उसके अंदर प्रॉफिट पूल वगैरह किधर है।
हम्म।
तो अभी हम नेक्स्ट स्लाइड के अंदर बात करेंगे कैसे value chain वो करते हैं। आ, फिर कब खरीदना है उसके अंदर मैं फंडामेंटल और अर्निंग्स ट्रिगर्स और टेक्निकल एनालिसिस मैंने अब इंकॉर्पोरेट करना शुरू करा है पिछले आठ दस महीने से।
हम्म।
आ, तो क्योंकि पहले मैं कभी भी मतलब जब पढ़ ली कंपनी सही लगा कि हाँ सस्ती है तब खरीद लेता था, बट शायद वो सही टेक्निकल हिसाब से वो शायद सही प्राइस पॉइंट नहीं है, वो और दस परसेंट आपको सस्ती मिल सकती है।
हम्म।
तो मैं उस तरीके से अब थोड़ा ऑप्टिमाइज़ करने लगा हूँ। तो इसके अंदर मेरा मेन चीज़ है अर्निंग्स ट्रिगर। अगर फंडामेंटल अच्छी भी कंपनी है मगर अर्निंग्स ट्रिगर अगर दो साल बाद का है तो मैं नहीं खरीदूंगा उसे, क्योंकि मुझे जितना अर्निंग्स ट्रिगर, क्योंकि मुझे अपना मैक्सिमम एलोकेशन जो है वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लूज़ नहीं करनी, मैं वो इम्प्रूव करना है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए मैं अर्निंग्स ट्रिगर्स के अंदर व्हेन टू बाय और टेक्निकल एनालिसिस को थोड़ा इंपॉर्टेंस देता हूँ।
हम्म।
और when to sell is completely based on technicals and valuation.
Okay.
इसके अंदर वैल्यूएशंस इंपॉर्टेंट है, टेक्निकल एनालिसिस इंपॉर्टेंट है, और कभी कभार मैं ओवरराइड कर देता हूँ टेक्निकल्स को कि अगर फंडामेंटल्स के अर्निंग ट्रिगर पास में है। तो एक दो एग्जाम्पल्स हैं मैं आपको दे सकता हूँ इसके अंदर।
ओके।
तो ऑल कार्गो फॉर एग्जांपल अभी बीच में सेल ऑफ आया है, बट ऑल कार्गो का अर्निंग ट्रिगर है अभी तीन चार महीने के अंदर वो डीमर्ज कर रही है, तो आपको तीन कंपनियां उसके अंदर मिल रही हैं, तो काफ़ी सस्ती वैल्यूएशन है।
हम्म।
तो उसके अंदर टेक्निकली अगर आप चार्ट देखोगे तो मुझे निकल जाना चाहिए, बट मैं निकला नहीं हूँ उसमें से। आ, उसको मैं इसलिए होल्ड करके रखा है कि अभी तीन महीने के अंदर उसका मार्च मई के अंदर डीमर्जर होगा, तो तीन कंपनीज मिलेंगी, आ, तो वो एक अर्निंग्स ट्रिगर प्ले आउट होगा उधर।
मुझे ना बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है ये जो स्टेटमेंट आपने मारा ना अभी कि टेक्निकली मुझे लग रहा है कि निकल जाना चाहिए, ये आपको कैसे लग रहा है?
जी जी
ये मैं टेक्निकल चार्ट में भी आपसे समझूंगा कि ऑल कार्गो में आप क्यों बोले ये बात, but will do it later, या
ठीक, मैं आपको जी ठीक है, हाँ ठीक है, आ,
बिकॉज आप टेक्निकल अभी सीख रहे हैं, तो सीखते प्रोसेस के दौरान आपने एक जजमेंट बना लिया है, तो I just want to know कि आपकी सीख क्या है।
जी हाँ जी हाँ मैं आपको ठीक है, हाँ तो अब बात करते हैं कि आ, पूरी value chain कैसे एनालाइज करी जाती है। तो पहले तो क्यों करना है value chain एनालाइज पूरा?
हम्म।
आ, एक आपको सेक्टर की जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत अच्छी मिलती है आ, कि आप सारी कंपनी अगर आप पढ़ोगे, और पढ़ने का मतलब नहीं है कि हर किसी की दस साल की एनुअल रिपोर्ट पढ़नी है। अगर आप एक साल की भी पढ़ लोगे, चार कॉन कॉल पढ़ लोगे, हर कंपनी की प्रेजेंटेशन वगैरह देख लोगे, कहाँ फिट करती है value chain में, वही आपने कर लिया तो आपको अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी वर्सेस अगर आपने सिर्फ एक कंपनी पढ़ी है। और दूसरा होता है ओवरकम बायसेस। तो मेरे लिए बायसेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखते हैं, क्योंकि मैं आपको खुद का एग्जांपल देता हूँ कि मैंने सोलर इंडस्ट्री 2019 से स्टार्ट कर दिया था, जब ये मतलब सारी कंपनीज मार्केट में इतना पता भी नहीं था लोगों को, तब मैंने बैठ के एनालाइज करा, बट मैंने सारी कंपनीज एनालाइज नहीं करी पूरी value chain में।
हम्म हम्म
तो उसके अंदर में बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो मैं मिस आउट कर गया, जो काफ़ी अच्छी कंपनीज हैं, और जो थोड़ी बहुत अच्छी कंपनीज थी वो मेरे रेडार में आ गई स्क्रीनिंग वगैरह करके, और उनको पढ़ के मैंने छोड़ दिया।
हम्म हम्म। अच्छा।
अगर मैं सारी कंपनीज एनालाइज कर रहा होता तो मेरा जो रिटर्न रहा है वो और भी ज़्यादा अच्छा होता। तो वो मेरे लिए सीख थी पिछले साल। और अब मैं जब भी कभी इस सेक्टर को एनालाइज करता हूँ तो सारी कंपनीज़ को देखता हूँ, छोटे से बड़ा। कोई कोई कंपनीज़ जैसे मैं पहले छोड़ दिया करता था कि ये बहुत छोटी कंपनी है, इसको करना फ़ायदा नहीं है, बट ज़्यादातर अब मैं फोर्सफुली करता हूँ, क्योंकि अगर वो कंपनी पार्ट है value chain की तो मुझे पढ़ना है उसके बारे में।
एक बार value chain को एक्सप्लेन करते हैं और ये सोलर वाला ही एग्जांपल लेते हैं, तो पूरा value chain क्या है सोलर?
जी जी। तो सोलर के अंदर value chain शुरू होता है रॉ मटेरियल से, पॉलीसिलिकन, अब इन, और फिर एंड होता है आपका सोलर प्लांट पे। तो उसके अंदर पॉलीसिलिकन से बनता है इंगॉट, जो पॉलीसिलिकन को प्रेशराइज करके मेटल जैसा बना देता है।
ओके। हम्म
उस इंगॉट को स्लाइस करा जाता है सोलर वेफर में, उस सोलर वेफर को जॉइन करके सोलर सेल बनाया जाता है। सोलर सेल बना के बहुत सारे सोलर सेल और जंक्शन बॉक्स और ग्लास वगैरह लगा के सोलर मॉड्यूल बनता है।
हम्म
सोलर मॉड्यूल बनने के बाद वो प्लांट पे जाता है, सोलर प्लांट, जिसके अंदर आपको केबल लगेगी, स्ट्रक्चर लगेंगे, रिमोट मॉनिटरिंग स्टेशन बनते हैं और ट्रैकर्स होते हैं कि अगर सन चल रहा है तो वो जो सोलर है वो मॉड्यूल अपने आप घूमता रहे सन की डायरेक्शन में।
हम्म।
तो और फिर ट्रांसमिशन नेटवर्क आ गए कि आपको सोलर प्लांट से उधर लेके जाना है, और पावर प्रोड्यूसर्स आ गए। तो ये पूरी value chain है। अब इसके अंदर मैं जहाँ गलती करी थी मैंने कि मैंने मॉड्यूल तक पढ़ के छोड़ दिया और मैंने माउंटेड स्ट्रक्चर्स और सोलर केबल वगैरह इन लोगों को इतना देखा नहीं मैंने, क्योंकि उस टाइम पे बहुत छोटी कंपनीज थी। जैसे मेरे मैंने सोलर ग्लास का बोरोसिल रिन्यूएबल ढूंढा, जो मेरे लिए आज तक का मेरे पोर्टफोलियो का सबसे अच्छा स्टॉक रहा है।
और अपार इंडस्ट्रीज़ करके एक कंपनी है जो सोलर केबल बनाती है, मैंने कभी नहीं देखा उसे।
अच्छा।
तो दोनों अच्छी कंपनी है, बट अपार बहुत छोटी कंपनी थी, इसलिए मेरे एनालिसिस से निकल गई और मैं पूरी value chain नहीं देख रहा था। अगर देखी होती तो शायद वो भी आ जाती, और अगर मैं उसको अच्छी तरह एनालाइज करता तो वो भी फंडामेंटली अच्छी खासी हो जाती।
ओके, तो जब मैं टॉप डाउन एनालिसिस कर रहा हूँ, तो जब मैं एक सेक्टर पकड़ रहा हूँ तो it is not just one sector, right?
हाँ।
It may be two three sector combined which becomes part of that value chain.
हाँ। हाँ, तो वो पूरा, बट वो जब तक रहा है कि value chain का मतलब जब से वो स्टार्ट हुआ है कि अगर कोई सोलर प्लांट बना रहा है तो उसका स्टार्टिंग क्या है, उसका पॉलीसिलिकन है, तो उसके अंदर अब इंडिया के अंदर जैसे मैंने पॉलीसिलिकन तब रिसर्च करो तो इंडिया के अंदर वर्ल्ड के सबसे हाई, थर्ड हाईएस्ट या सेकंड हाईएस्ट सिलिकॉन डिपॉजिट्स हैं, तो we are self sustainable.
हम्म। हम्म। अच्छा, Okay.
But हमारे पास वो इंडस्ट्री नहीं है कि वो सिलिकॉन को रिफाइन करे, हीट करके पॉलीसिलिकन बनाए और फिर इंगॉट बनाए और फिर वेफर बनाए।
हम्म।
आ, हमारा value chain अभी ज़्यादातर चाइना से इम्पोर्ट होता था, अब वो थोड़ा थोड़ा बैकवर्ड होके सेल तक आ गया है और सेल से अब वो इंगॉट पे जा रहा है पॉलीसिलिकन तक, बट सिर्फ एक कंपनी कर रही है अभी और शायद और कंपनीज करेंगी। तो हमारा value chain ज़्यादातर सोलर मॉड्यूल से है, तो फ्रंट एंडेड है इंडिया के अंदर और धीरे धीरे बैकवर्ड इंटीग्रेट हो रहा है।
अच्छा।
तो अगर आप पूरी value chain तो पढ़ोगे तो आपको ये भी देखने लगेगा और फिर गवर्नमेंट की पॉलिसी समझ में आने लगेंगी कि क्यों गवर्नमेंट किस सेक्टर में ड्यूटी नहीं लगा रही, कहाँ इम्पोर्ट इंसेंटिवाइज कर रही है, कहाँ पर डी इंसेंटिवाइज कर रही है। तो वो सब काफ़ी सेंस बनने लगता है उस चीज़ का।
कितना टाइम लगता है एक पूरा value chain को समझने में?
हाँ, डिपेंड करता है value chain पे कितनी कंपनीज हैं, बट आराम से अगर आप ढंग से करोगे कम से कम छः महीना तो लगेगा।
छः महीने लग जाए।
हाँ, अगर आपने पूरा अच्छी तरह करा है तो।
सही है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो अब बात करते हैं value chain को पढ़ा कैसे जाता है।
हम्म।
तो सबसे पहले मैं जहाँ स्टार्ट करता हूँ वो स्टार्ट करता हूँ गवर्नमेंट पॉलिसीज से, वर्ल्ड वाइड डेवलपमेंट से, और इसका मतलब ये है कि किस किस सेक्टर में टेलविंड्स हैं, कि जैसे सेमीकंडक्टर हो गया, अब गवर्नमेंट ने पीएलआई स्कीम निकाली है सेमीकंडक्टर के लिए, कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ आई हैं शिपिंग में, पोर्ट सागर माला करके पोर्ट का गवर्नमेंट का वो है पॉलिसी एक।
हम्म। हम्म।
तो मैंने साइड में शिपिंग इंडस्ट्री शिपिंग इंडस्ट्री की value chain जो मैं लेटेस्ट मैंने पढ़ी है बैठ के, वो लगा रखी है।
हम्म। हम्म।
तो उधर से मेरा बनता है कि अच्छा कहाँ डेवलपमेंट हो रहे हैं, कैसे आप सेक्टर को सेलेक्ट करो, क्योंकि हर सेक्टर पढ़ना तो मतलब कोई इम्पॉसिबल है, क्योंकि इतना टाइम लगता है।
हम्म। हम्म।
तो उसमें भी आपको फ़िल्टर करना पड़ेगा कि कौन सा सेक्टर पढ़ना है। एक तो हो सकता है कि आप उस इंडस्ट्री में या तो काम कर रहे हो या आपका थोड़ा बहुत ऑलरेडी एडवांटेज है, उसको आप उठा सकते हो। आ, अगर आप डॉक्टर हो तो फार्मा इंडस्ट्री उठा सकते हो, सॉफ्टवेयर इंजीनियर टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री उठा सकते हो, ऐसे करके। और या फिर आपका थोड़ा इंटरेस्ट है उस सेक्टर में, आप उसे उठा सकते हो, या फिर कहाँ पर आपने देखा कि गवर्नमेंट, क्योंकि जहाँ गवर्नमेंट आपको वो कर रही है या कुछ कोई भी टेलविंड है तो वो ज़्यादातर इंडस्ट्री रहती है बेनिफिट पढ़ने के लिए, क्योंकि आप उसको उसमें आपको कुछ ना कुछ पता चल जाएगा।
ओके।
और जी
एक एक बात बताइए, ये टेल विंड और हेड विंड में डिफरेंस क्या होता है?
हाँ, टेल विंड हेड विंड ये बेसिकली एविएशन के टर्म्स है। टेल विंड होता है कि जब आ, जब एयर चल एयरप्लेन चल रहा होता है तो पीछे से अगर हवा आ रही है तो वो एयरप्लेन ज़्यादा चलेगा। तो मतलब टेल विंड एक उसको बोरो कर लिया गया है कि अगर टेल विंड की आपके ऑलरेडी आपको पुश मिल रहा है किसी एक्सटर्नल फोर्स से, तो आपका जो इंडस्ट्री है वो अगर दस परसेंट पे ग्रो हो रहा था तो शायद बारह पंद्रह परसेंट पे ग्रो होगा।
अच्छा, सही बात है,
हेडविंड हो गया कि अगर आपको एक्सटर्नल हेडविंड आ रहा है, अगर एयरप्लेन अगेंस्ट विंड करंट जा रहा है तो स्लो चलेगा। तो इंडस्ट्री के हिसाब से कि अगर आपका हेडविंड है तो शायद आपका दस परसेंट पे ग्रो के बजाय आठ परसेंट ग्रो होगा।
सही है। तो फोकस उसी इंडस्ट्री पे करना चाहिए जहाँ टेल विंड है।
जी, क्योंकि उधर आपका फ़ायदा ज़्यादा है।
क्यों? वो शाहरुख खान ने कहा था ना, कायनात।
हाँ हाँ जी, पूरी कायनात लगी हुई जी।
हाँ, तो टेल विंड इज कायनात, पूरी कायनात लगी हुई है आपको ग्रो कर रहा है।
हाँ, तो जब आपने आइडेंटिफाई कर ली तो उसके अंदर आप पूरा value chain समझिए कि किधर से कहाँ प्रॉफिट पूल है। प्रॉफिट पूल का मतलब ये है कि आ, अगर सौ रुपये का प्रॉफिट बनाती है पूरी इंडस्ट्री मिलके, तो उसमें से बीस कौन ले रहा है, दस कौन ले रहा है, पाँच कौन ले रहा है, क्योंकि एक पूरी इंडस्ट्री के अंदर इक्वली डिवाइडेड तो नहीं होगा वो सौ रुपये।
हम्म, हम्म,
तो कोई कोई पार्ट होगा इंडस्ट्री का जो ज़्यादा से ज़्यादा डोमिनेट कर रहा होगा इस प्रॉफिट पूल को। अब इसके अंदर आप जैसे ये चार्ट जो है आपको दिखा रहा है कि शिपिंग इंडस्ट्री की बेसिकली, तो शिपर से लेके लास्ट कैसे वो डिवाइडेड होता है।
हम्म,
अब जब मैंने इंडस्ट्री पढ़ी है तो ज़्यादातर प्रॉफिट पूल यहाँ पर शिपिंग सेगमेंट में जो जो शिप कार्गो शिपर्स हैं, कार्गो लाइंस, वो बनाती हैं ज़्यादातर पैसा, और पोर्ट जो हैं वो बनाते हैं ज़्यादातर पैसा।
हम्म, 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 हम्म,
जो फ्रेट फॉरवर्डर्स हैं वो इतना नहीं बनाते, जो कनेक्ट कर रहे हैं बीच में वो इतना नहीं बनाते।
ओके।
तो वो ऑटोमेटिकली पता चल जाता है कि आपको किधर करना चाहिए। कि अगर आप फ्रेट फॉरवर्डर में इन्वेस्ट ज़्यादा टाइम लगाएंगे तो वहाँ मार्जिन मतलब सिंगल डिजिट है, तो उधर आपका कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं है, एडवांट कोई पढ़ के एडवांटेज नहीं है, तो उधर आप ज़्यादा, बट आपने पूरा value chain पढ़ लिया तो अब मैं इधर ज़्यादा ध्यान नहीं दूंगा, मैं ज़्यादा ध्यान दूंगा शिपर पे इन्वेस्टिगेट करने पे या पोर्ट्स को पढ़ने में।
हम्म, हम्म,
तो इंडिया में दो ही पोर्ट लिस्टेड कंपनीज हैं, गुजरात पीपावाव और अदानी पोर्ट्स। आप दोनों पढ़िए तो दोनों का आप देखेंगे R O E R return on capital double digit में बहुत ज़्यादा हाई है, बट दोनों का अलग अलग प्रॉब्लम्स हैं, वो पढ़ के और फिर पता चल जाता है। उससे आप एलिमिनेट कर सकते हैं, पूरा आपको पता चल सकता है कि क्या हो रहा है और गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ कैसे बढ़ रही हैं। अब जैसे पोर्ट के अंदर, इंडिया के अंदर पहले सिर्फ दो तीन डीप वाटर पोर्ट थे, अब चार पाँच हो गए हैं और, और ज़्यादा बन रहे हैं, और गवर्नमेंट की पुश यही है कि और ज़्यादा डीप वाटर पोर्ट बनाए जाएँ। तो उससे आपको पता चल रहा है कि इंडिया के अंदर वहाँ पर टेल विंड है।
तो ऐसे करके, और फिर आप ऑब्वियसली हर के अंदर कंपनी बढ़ जाएगी और फिर कंपनी के अंदर आप देख सकते हैं।
जब आप बोलते हैं पढ़, पढ़ के, आप बार बार ये वर्ड यूज़ करें पढ़ के, तो क्या पढ़ के?
जी जी। तो पढ़ने से मतलब है कि आप या तो इंडस्ट्री की रिपोर्ट्स पढ़ सकते हैं।
हम्म।
आ, मैं मैं सबसे पहले जहाँ जाता हूँ कंपनी की वेबसाइट पे जाता हूँ, उसके फाइनेंशियल्स देखता हूँ, उसकी एनुअल रिपोर्ट पढ़ता हूँ।
ओके।
स्टार्टिंग पॉइंट मेरे लिए, जैसे आप शिपिंग इंडस्ट्री आपको पढ़नी है, आप नीति आयोग पे जा सकते हैं, वहाँ पर आपको अच्छी खासी रिपोर्ट्स मिल जाएंगी।
हम्म। हम्म।
अब मैं आपको एक एक एग्जांपल देता हूँ, तो मुझे केमिकल्स के बारे में कुछ नहीं पता था, स्पेशलिटी केमिकल टर्म भी नहीं पता था मुझे। 2019 में मैं बस सर्च कर रहा था fastest growing industry in India, तो मैकेंजी की सबसे पहले रिपोर्ट आई स्पेशलिटी केमिकल इंडस्ट्री पे, मैंने बैठ के वो पढ़ी और वो मेरा इंट्रोडक्शन था स्पेशलिटी केमिकल से।
हम्म। अच्छा।
तो 2019 में पढ़ा था, कोई फ़ायदा नहीं हुआ।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
2020 में जब क्रैश आया, मैंने ज़्यादातर स्पेशलिटी केमिकल ख़रीदा था।
आ, तो गूगल तो है ही, कोई ना कोई तो अच्छा रिपोर्ट दे ही देगा वहाँ पे।
तो वो हाँ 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 और मतलब और और ये फ़िल्टर करना इम्पोर्टेंट है कि आप किस किधर पढ़ रहे हैं, कि अगर आप तो मैकेंजी, goldman sachs, जितने बैंक्स हैं, इन्वेस्टमेंट बैंक्स हैं जो अच्छी रिसर्च पब्लिश करते हैं, उनको पढ़ने से ज़्यादा फ़ायदा है क्योंकि वो डीप में और अच्छी तरह बताएंगे, वर्सेस अगर आप जैसे मेरा ब्लॉग भी अगर आप स्टार्ट करोगे तो वो इतना अच्छा प्लेस नहीं है क्योंकि वहाँ इतना डीप में नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि इन लोगों का काम यही है पूरा इंडस्ट्री का पब्लिश करना।
हम्म। बरोबर, गॉट इट.
तो ये बस कोट है कि मेरा जो एफर्ट्स रहती हैं वो रहती हैं प्रोसेस इम्प्रूव करने में।
हम्म।
मेरा कभी ये एफर्ट नहीं रहता कि मुझे अपना रिटर्न इम्प्रूव करना है। रिटर्न जो है वो अच्छे प्रोसेस का नतीजा है। तो अगर आपका प्रोसेस अच्छा होगा, अगर आप उस प्रोसेस को रिफाइन करते रहोगे तो रिटर्न ऑटोमेटिकली अच्छे हो जाएंगे।
हम्म।
और कैसे करना है, तो मेरी ये थोड़ी बहुत स्किल सेट्स हैं जो मुझे लगता है कि हर किसी को आनी चाहिए, और इसमें से भी मुझे पूरा नहीं आता अभी सारा का सारा।
हम्म।
तो इसके अंदर for example market data analysis मैंने पिछले डेढ़ साल में शुरू करा है, फंडामेंटल एनालिसिस मेरा अच्छा है, स्क्रीनिंग अच्छी है मेरी, मैक्रो रीडिंग मैंने छः महीने में करा है, कोई अच्छी नहीं है मेरी अभी। टेक्निकल एनालिसिस छः आठ महीने में स्टार्ट करा है, स्पेशल सिचुएशन मेरा थोड़ा अच्छा है ग्रिप्स पे, सेलिंग मैंने आपको बताया अभी सीख रहा हूँ मैं कैसे करना है, रिस्क मैनेजमेंट मुझे थोड़ा बहुत आता है, बिहेवियर साइकोलॉजी थोड़ा समझ में आ जाता है, करेंसी कमोडिटीज़ के बारे में इतनी नॉलेज नहीं है, मैंने आपकी वीडियोस देखी हैं, आप करेंसी और कमोडिटीज़ के बारे में बहुत बात करते हैं, तो वैसे करके मैं सीखता हूँ कि, और मेरा गोल है कि ये सारी स्किल्स मुझे सीखनी है।
हम्म। हम्म।
uh, मेरा कभी ये नहीं है कि अच्छा हाँ रिटर्न बन रहे हैं, uh, ये स्किल छोड़ दो, यही टेक्निकल है तो टेक्निकल के अंदर ही करते रहो, या फंडामेंटल है फंडामेंटल ही करते रहो। ये सारी स्किल्स इंपॉर्टेंट हैं।
पूरा होल राउंडेड प्रोसेस इंप्रूव करने के। अगर आप एक ही करते रहोगे और बाकी को इग्नोर कर दोगे, जैसे रिस्क मैनेजमेंट इग्नोर कर दिया आपने और सिर्फ फंडामेंटल एनालिसिस करते गए, आपको कभी पता नहीं है कि फंडामेंटल एनालिसिस करने के बाद भी आपने आ, सेल कब करना है, तो वो उससे आपका फ़ायदा नहीं होगा। वो एंसिलरी स्किल्स हैं ये सारी की सारी और ये इम्पोर्टेंट है सीखना। तो मेरा मानना यही है कि सब अच्छा आना चाहिए।
अ, ये प्रेजेंटेशन शेयर कर देंगे दोस्तों।
जी जी बिल्कुल।
ये ना, ये वाली स्लाइड, इसका प्रिंट आउट, कलर प्रिंट आउट लेके अपने डेस्क के सामने लगा लीजिएगा। और सुनिए, इसको एडिट मत कीजिएगा, ये invest karo india भी इसमें रहना चाहिए, ठीक है। ये प्रिंट आउट लगा लीजिएगा और एक्चुअली में <clears throat> अपनी लाइफ जर्नी में आप किस साल क्या कंप्लीट कर लोगे ना, वो ईयर मेंशन कर देना कि मेरे को बाय दिस टाइम ये करना है, बाय दिस टाइम ये करना है। ये एक्चुअल में ये पूरा जर्नी हम पाँच साल में बिता देंगे, उसके बाद आने वाला पचास साल में हमसे पैसा बनाएंगे। प्रॉब्लम ये होता है कि हम एक चीज़ पिक कर लेते हैं कि टेक्निकल एनालिसिस, बस उसी में घुसे रहते हैं। बट अब आज के युग में जहाँ डिसरप्शन इतना ज़्यादा है, ऑल राउंड 360 डिग्री ग्रोथ नहीं होगा नॉलेज का, स्किल का, तो आप सीख नहीं पाओगे। It is becoming so complicated. I think this is the picture perfect.
हाँ।
ये मैं अपने बच्चों को भी बोलूँगा, प्रिंट आउट उनके स्टडी डेस्क के सामने रखूँगा कि यही करना है एक एक करके।
जी। हाँ। जी। हाँ।
Thank you.
नो प्रॉब्लम। तो जैसे आपने बोला ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है uh, और ये एंसिलरी स्किल्स हैं तो सबको मतलब आनी चाहिए ये चीज़ें। तो स्पेशल सिचुएशन पे बात करते हैं जो मेरा काफ़ी मतलब कोर है investing का और मेरा अच्छा खासा ग्रिप है।
हम्म,
तो स्पेशल सिचुएशन अभी मतलब आप देखोगे थोड़ा मेरा लगता है अब्यूज़ वर्ड है अब ज़्यादा कि हर डीमर्जर को स्पेशल सिचुएशन बोल दिया जाता है, हर मर्जर को बोल दिया जाता है और मैंने इसमें भी काफ़ी मिस्टेक्स करी हैं।
हम्म, हम्म,
बट मेरे हिसाब से स्पेशल सिचुएशन जो जैसे जोएल ग्रीनब्लैट जो प्रैक्टिस करते थे, जिन्होंने स्पेशल सिचुएशन बनाया है, और uh, जो स्पेशल सिचुएशन जो सही चीज़ है वो एक बेसिकली तरीका है, अपॉर्चुनिटी है कि अच्छी फंडामेंटल कंपनी को आप एक टेम्प्रेरी विंडो होती है जहाँ पर सस्ते में मिल जाती है आपको। वो इसलिए सस्ते में मिल जाएगी या तो कोई इवेंट चल रहा है कंपनी के अंदर, डीमर्जर एक इवेंट हो गया कि अगर छोटी कंपनी का स्पिन ऑफ हुआ है बड़ी कंपनी से तो जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको नहीं चाहिए छोटी कंपनी, वो सेल ऑफ करेंगे तो आपको थोड़ा बहुत वो मिल जाएगा, गैप मिल जाएगा, अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी कुछ महीने की कि अगर दस रुपये की चीज़ आपको सात रुपये में मिल रही है, तो वो होता है स्पेशल सिचुएशन।
हम्म,
कोई और स्पेशल सिचुएशन का मेन चीज़ है कि वो मार्केट को ज़्यादा पता नहीं होती कि आप अगर हर किसी को पता है तो वो स्पेशल सिचुएशन नहीं होगा, अगर बहुत बड़ी कंपनी है तो वो स्पेशल सिचुएशन नहीं होगा।
सही बात है।
अब जैसे यूएस में अभी अभी जनरल इलेक्ट्रिक का तीन में डीमर्जर हुआ है, तो वो स्पेशल सिचुएशन नहीं था क्योंकि वो ऑलरेडी जनरल इलेक्ट्रिक बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत वेल ट्रैक कंपनी है और बड़ी कंपनी है तो इंस्टीट्यूशंस नहीं बेचेंगे उसे या नहीं खरीदेंगे, कोई भी रीज़न हो सकता है।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म
अगर छोटी कंपनी है और बहुत इंडिया में बहुत होता है कि बड़ी कंपनी से छोटी कंपनी निकलती है, क्योंकि छोटी कंपनीज इंडिया में ज़्यादा हैं, वो ग्रो होके मिड कैप बनती हैं।
हम्म। हम्म।
मिड कैप में से अब उनके तीन चार डिवीजन हैं, उनको और अब वो ऑलरेडी जो छोटा डिवीजन है वो उस वो अब बन गया है, वो अपनी कंपनी बन सकती है, तो प्रमोटर से हाइव ऑफ कर देता है।
अच्छा।
और इंडिया के अंदर स्पेशल सिचुएशन इस तरीके की काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रही हैं पिछले दस साल में, और आगे भी मुझे लगता है काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगी। बट इसको समझना इम्पोर्टेंट होता है कि हर चीज़ स्पेशल सिचुएशन नहीं होता।
थोड़ा और डीप चलते हैं इसके अंदर में because this is your forte तो कुछ एग्जांपल लेके करते हैं, एक दो एग्जांपल।
जी। जी, तो अभी लेटेस्ट जो चल रहा है वो आरती फार्मा हुई है आरती इंडस्ट्रीज से, और डिस्क्लोजर मेरा पोजीशन है उसके अंदर।
हम्म। हम्म।
और अगर आप पिछले देखोगे पिरामल फार्मा फॉर एग्जाम्पल, तो पिरामल फार्मा के अंदर बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत ज़्यादा, एक तो फ्लोट बहुत ज़्यादा है उसका, सौ करोड़ शेयर हैं।
हम्म। हम्म।
तो वो जब निकली थी तो वो स्पेशल सिचुएशन नहीं था और उसको बहुत ज़्यादा ब्रांड करा गया था स्पेशल सिचुएशन करके। और फिर अगर आप पहले और भी पहले लोगे तो बोरोसिल रिन्यूएबल भी डीमर्ज करके निकली थी। अदानी में से बहुत सारी कंपनीज डीमर्ज होके निकली हैं पहले, और जैसे आरती में से भी आरती सर्फेक्टेंट्स हुई है, वो डीमर्ज करके निकली थी पहले। और काफ़ी सारी और कंपनीज हैं इंडिया में जो डीमर्ज हुई हैं, जैसे सुवेन लाइफ साइंसेज में से डीमर्ज हुई थी कंपनी सी डी एम ओ की। तो अगर आप उन्हें तब देखोगे कि जब वो डीमर्ज हुई थी तो उनका एक चार्ट में आप, आप जाके देखोगे जब डी जब स्टार्टिंग में डीमर्ज हुआ है तो एक सेल ऑफ आता है।
हम्म।
वो सेल ऑफ इसलिए आता है क्योंकि वो छोटी कंपनी है, बड़ी कंपनी से निकलती है। तो जो इंस्टीट्यूशन की अगर होल्डिंग है, जैसे सोचिए किसी म्यूचुअल फंड की दस परसेंट होल्ड की होल्डिंग है, उसे छोटी कंपनी का भी शेयर मिला। अब या तो वो छोटी कंपनी अगर मिड कैप फोकस फंड है और वो स्मॉल कैप में नहीं कर सकता इन्वेस्ट, तो वो बेचेगा।
हम्म।
अब वो बेचेगा, वो क्यों बेच रहा है? वो इसलिए बेच रहा है क्योंकि उस उसके पास कर नहीं सकता, तो उससे और इतना बड़ा होल्डिंग होता है तो वो नीचे जाएगा शेयर, वो नीचे जाएगा शेयर, बट है कंपनी अच्छी।
कर नहीं सकता उसमें, करेक्ट। हाँ,
तो आप अगर आपने रिसर्च कर रखी है पहले पहले से, अगर आपने पकड़ रखा है कंपनी को, आपको सब चीज़ पता है कंपनी के बारे में, तो आपको अपॉर्चुनिटी विंडो मिल जाती है उसको सस्ते में ख़रीदने के लिए।
समझ गया, समझ गया।
तो उससे आपका रिटर्न अगर नॉर्मल उसमें ख़रीदोगे तो दस परसेंट होगा, सस्ते में खरीदोगे तो शायद बीस परसेंट हो जाएगा।
मार्जिन ऑफ सेफ्टी बढ़ जाती है।
हाँ,
तो ये आपके हिसाब से small cap, mid cap, large cap का डेफिनेशन क्या है?
मेरे हिसाब से मार्केट का नहीं लेता, जैसे सेबी का है पहले टू फिफ्टी कंपनी वो है, वैसे करके नहीं लेता।
हम्म।
मेरा हिसाब से स्मॉल कैप हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार करोड़ के नीचे का होता है, मिड कैप पच्चीस हज़ार से मैं लिमिट लगा देता हूँ, बाकी उससे ऊपर मैं सबको लार्ज कैप कंसिडर करता हूँ।
ओके। ओके। ओके।
और डिपेंड करता है कि कितना वेल ट्रैक भी है। बहुत सारे स्मॉल कैप्स होते हैं जिसके अंदर बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूशन होल्डिंग होती है, तो वो शायद मतलब टेक्निकली स्मॉल कैप नहीं हो सकते।
हम्म।
मेरे हिसाब से स्मॉल कैप होता है जिसके अंदर ज़्यादा रिसर्च नहीं हुई हुई है, ज़्यादा किसी को ज़्यादा पता नहीं है उसके बारे में। बहुत छोटी कंपनी भी नहीं होनी चाहिए, बहुत बड़ी भी नहीं होनी चाहिए। मिड कैप के अंदर भी वैसे ही होता है। तो मैं वहाँ जाता हूँ जहाँ पर ज़्यादा रिसर्च नहीं हो रही है, ज़्यादा वेल ट्रैक्ड नहीं है शेयर, क्योंकि जितना ज़्यादा वेल ट्रैक्ड है उतना ज़्यादा स्पेशल सिचुएशन के अंदर आपको फ़ायदा नहीं है।
अच्छा, समझ गया।
हाँ
और सौ करोड़ के नीचे की मार्केट कैप की कंपनी जिसको हम माइक्रो कैप भी बोलते हैं, तो do you look at these companies?
हाँ, मैं नहीं देखता ज़्यादा। अगर आप देखोगे पूरी इंडिया की मार्केट को आप डिवाइड करोगे तो फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड companies हैं, जिसमें से अगर आप फाइव हंड्रेड कंपनी करोड़ की मार्केट कैप से नीचे देखोगे तो ढाई हज़ार कंपनी है।
Hmm हम्म ओहो वाह वाह
हाँ, तो दो हज़ार, तो वो जो जितना, तो अगर मतलब फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा पाँच सौ करोड़ से नीचे है, तो वो बहुत मुश्किल हो जाता है उसके अंदर पता करना।
वाह।
और फाइव हंड्रेड करोड़ से अगर आप ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ तक देखोगे तो आपको हज़ार कंपनी के आसपास मिलेगी बस। तो उसमें ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि उसके अंदर एक तो जितनी छोटी कंपनी है उतना कम मटेरियल मिलता है रिसर्च करने के लिए, ज़्यादा पता नहीं होता है।
हम्म हम्म।
तो मैं फोकस करता हूँ उन हज़ार पंद्रह सौ कंपनीज़ पे, और उसमें भी बहुत से सेक्टर हैं जो मुझे मतलब कोई आइडिया नहीं है उनके बारे में, तो मैं उनको निकाल देता हूँ।
हम्म।
और जिन तो उससे करके मेरे पास पाँच सौ छः सौ कंपनी बची हैं। उम्मीद है कि अगले पाँच साल में छः साल में पढ़ लेंगे इन्हें। तो वही।
<laughs> सही है।
जी
तो अ, हम लोग स्पेशल सिचुएशन मतलब डिमर्जर कोई बोलते हैं या कोई और स्पेशल सिचुएशन आती है, जैसे कई बार होता है ना टेक ओवर वगैरह हो गया, तो वो भी स्पेशल सिचुएशन है।
जी। हाँ, वो भी हो सकता है, बट डिपेंड करता है कौन टेक ओवर कर रहा है।
हम्म।
अगर कोई मतलब जिसका कोई बैकग्राउंड नहीं है और वो उसको टेक ओवर कर रहा है इंसान, तो वो आपके मतलब वो ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं है।
हम्म।
ऐसे और कोई अगर उसी बैकग्राउंड का कोई मतलब जैसे वेल रिनाउंड एंटरप्रेन्योर है और वो छोटी कंपनी को टेक ओवर कर रहा है तो वो हो सकता है।
हम्म।
इन और बहुत सारा इंडिया के अंदर मतलब डी मर्जर ज़्यादा देखने को मिले हैं मर्जर से, स्पिन ऑफ जिसे बोलते हैं। और इंडिया के अंदर बाय बैक्स भी होते हैं, बहुत ज़्यादा राइट्स इश्यूज भी होते हैं, जिसके अंदर मैं पार्टिसिपेट नहीं करता इतना क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है। और उसके अंदर आपको मतलब क्योंकि इतने ज़्यादा होते हैं उसके अंदर एफर्ट भी आपको उतनी ज़्यादा डालनी है ट्रैक करने में।
हम्म।
और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम स्पेशल सिचुएशन की है ट्रैकिंग, कि क्या हो रहा है, कितनी कंपनी में हो रहा है, क्योंकि ये बहुत मुश्किल है।
हम्म।
आ, क्योंकि मैं मैं ज़्यादातर मेरा हर वीकेंड में यही रहता है कि मैं सारे अनाउंसमेंट जो होते हैं, मैंने स्क्रिप्ट्स वगैरह बना रखी हैं पाइथन के अंदर की, वो निकाल देती हैं रेगुलर अनाउंसमेंट्स को, और जो इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट्स होते हैं वो फ़िल्टर हो जाते हैं। उसमें से भी कुछ थोड़े बहुत रेगुलर अनाउंसमेंट्स होते हैं, बट एटलीस्ट सौ में से मुझे बीस मिल जाते हैं पढ़ने के लिए। तो वैसे करके मैं थोड़ा ट्रैक करता हूँ।
आप दिखाइएगा वो जो आप बना रखे हैं, क्योंकि वो है आपका खुद का प्रोप्राइटरी, लेकिन it will be interesting to see आप क्या कर रहे हैं उसमें।
जी, मैं आपको अभी दिखाएंगे कि जी ji ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो अब उसी के बारे में बात करते हैं कि टेक्नोलॉजी कैसे यूज़ करते हैं। तो टेक, टेक क्योंकि मैं टेक बैकग्राउंड से हूँ तो मेरा टेक्नोलॉजी के अंदर काफ़ी रहा है कि टेक्नोलॉजी को वो करा जाए।
हम्म।
आ, अब उसके अंदर ये है कि जैसे मैं बोलता हूँ बिल्डिंग अ सेकेंड ब्रेन, और लिटरली आप सेकेंड ब्रेन बना सकते हैं, आ, क्योंकि हर चीज़ रिमेंबर करना बहुत मुश्किल है और टेक्नोलॉजी को यूज़ करके आप काफ़ी अच्छा उसको इम्प्रूव कर सकते हैं।
हम्म।
तो फॉर एग्ज़ाम्पल मैं जैसे अगर आपको दिखाऊँ तो ये डिस्कॉर्ड करके एक ऐप आती है, तो उसके अंदर मैंने मैं वैसे तो ये सर्वर है गेमिंग के लिए और चैट रूम्स के लिए, बट मैं इसे अपना खुद का सर्वर बना के मैंने जैसे आप देखोगे कंपनी इनसाइट्स के अंदर इंडस्ट्री इनसाइट्स, टॉपिक्स के हिसाब से मैंने चैनल बना रखे हैं और उसके अंदर मैं कंटेंट अपना खुद की रिसर्च पोस्ट करता है।
हम्म।
तो उससे क्या होता है कि अगर मैं सुदर्शन केमिकल पे फॉर एग्जांपल आज कुछ पढ़ा है और तीन हफ्ते पहले कुछ पढ़ा था, वो एक ही जगह है, मुझे कहीं तीन चार जगह नहीं जाना पड़ रहा देखने के लिए।
हम्म।
तो ये लिटरली चैट रूम जैसा फील होता है, बट खुद ही इंसान हूँ और कोई है नहीं इसके अंदर।
<laughs>
तो सारा तो एक तरीके से हैक तरीके से मैंने कर रखा है कि जो तो ऐसे करके हो सकता है।
सही है।
और फिर एक चीज़ होती है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में jira करके एक ऐप है जो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए यूज़ होती है, कि आप खुद का प्रोजेक्ट जैसे सॉफ्टवेयर जब बनता है तो ज़्यादातर टेक, हर टेक्नोलॉजी कंपनी के अंदर ये यूज़ हो रही होती है।
हम्म। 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 हम्म।
मैं इसे यूज़ करता हूँ अपनी investing ट्रैक करने के लिए, क्योंकि एक तो ये फ्री है यूज़ करने के लिए और खुद का एक वर्क फ्लो टाइप का बन जाता है।
हम्म।
तो आप मेरा देखोगे आइडिया के बाद स्क्रीनिंग आती है, स्क्रीनिंग के बाद रिसर्च आती है, अगर मैं रिजेक्ट कर देता हूँ ये रिजेक्ट चली जाती है। रिसर्च के बाद मैं थोड़ा बहुत कंटेंट बनाता हूँ, उस पर पब्लिश करता हूँ। तो ये सारा एक जगह ऑर्गेनाइज रहता है, मुझे नहीं करना पड़ता ऑर्गेनाइज।
हम्म।
और अगर कोई जैसे अगर बोलेगा कि किसी किस मार्केट कैप की कंपनी है, कहाँ से आइडिया आया था, कि किसी दोस्त ने बताया या खुद ढूंढा या कहीं सही से मिला, तो वो सारी चीज़ें मैं ट्रैक कर लेता हूँ उधर। तो एक तरीके से ऑर्गेनाइज हो गया, मुझे मेरा टाइम बचता है।
हम्म। हम्म।
फिर आ, ये एक सर्विस पे मैंने वो बना रखे हैं अपनी। अब ये मेरा ड्रॉबैक था ये पिछले, अगर आप एक साल डेढ़ साल पहले पूछोगे मुझे मार्केट के ब्रेथ और डेप्थ के बारे में कुछ नहीं पता था।
हम्म।
मैं सिर्फ रिसर्च कर रहा था, मुझे नहीं पता कि मार्केट कब ओवरसोल्ड है कब ओवरबॉट है, आ, हर दिन के किस सेक्टर सेक्टर कौन सा रोटेट हो रहा है वो भी नहीं पता होगा।
हम्म।
बट अब मैंने वो सारी चीज़ें इंप्रूव कर दी हैं। तो ये मेरे उसी थीम पे जाता है कि कॉन्स्टेंटली अपने आप को इम्प्रूव करना है, कॉन्स्टेंटली अपने आप को इंक्रीज़ करनी है स्किल्स को।
हम्म।
तो अब ये मेरा एक डैशबोर्ड टाइप का है जिसके अंदर सारी मार्केट की रिलेटेड ब्रेथ पता चल जाती है, शेयर होल्डिंग पता चल जाती है कि कौन सी कंपनी के अंदर इनसाइडर बाइंग हो रही है, कौन सी कंपनी के अंदर रिटेल बाइंग कर रहा है, कौन सी कंपनी के अंदर एफ आई आई बाई कर रहे हैं, आज मार्केट मतलब पिछले हिसाब से मार्केट कितनी ओवरसोल्ड है, तो कहाँ रिवर्सल के चांसेस आ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मेरा एफर्ट ये नहीं है कि मुझे बॉटम पकड़नी है या टॉप पकड़नी है, मेरा एफर्ट ये है कि अगर 25% बॉटम पे भी अगर क्लोज मैंने बाय कर लिया और पच्चीस परसेंट टॉप पे भी अगर मैंने सेल कर लिया तो वो मुझे इम्प्रूव करना है बेसिकली।
हम्म। हम्म। सही है।
और फिर लास्ट में जैसे मैं खुद का मैंने डैशबोर्ड बना रखे हैं इनसाइडर बाइंग के लिए, तो ये बीएसई का डेटा है, बहुत ही मतलब हर किसी को अवेलेबल है और ये पावर बीआई टूल है, ये फ्री है, कोई भी डाउनलोड कर सकता है। तो इसके अंदर बीएसई का डेटा मेरा स्क्रिप्ट है, वो जाके डाउनलोड करती है, मेरे डेटाबेस में डाल देती है। मैं आपको डेटाबेस दिखाऊंगा नेक्स्ट स्लाइड में। और वो मैंने एक छोटा सा डैशबोर्ड बना रखा है, तो मुझे पता रहता है हर कौन सी कंपनी में कितनी बाइंग हो रही है, कौन से सेक्टर में कितनी बाइंग हो रही है इनसाइडर्स की। आ, तो उससे आइडिया पता रहता है कि अच्छा ये सारी डेटा पॉइंट्स हैं कि इनको बैठ के अगर मैं हफ्ते में एक बार भी देख लेता हूँ तो मुझे, जैसे मेरा पहला पॉइंट था कि कौन सी इंडस्ट्री को रिसर्च करनी है, तो वो सब में हेल्प आता है।
हम्म।
ये मैंने डेटाबेस बना रखा है जिसके अंदर काफ़ी सारी मतलब स्कैनिंग वगैरह होती है, कौन सी नई कंपनीज आ रही हैं वो सब, तो ये सब बेसिकली सारी चीज़ पावर करती है।
एक्चुअली जो आप सेकंड ब्रेन की बात कर रहे हैं ना, तो जब मैंने StockEdge चालू किया था तो मेरा इंटेंट वही था कि हर इन्वेस्टर का, रिटेल इन्वेस्टर का एक सेकंड ब्रेन डेवलप किया जाए।
हाँ। जी। हाँ। जी। जी।
तो बट ऑब्वियसली क्योंकि आप लोग टेक बैकग्राउंड के हैं तो आप क्रिएटिविटी बहुत डाल सकते हैं, और हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं कि जहाँ जहाँ हमको लगता है कि इसको हम स्टैंडर्डाइज कर सकते हैं उसको हम StockEdge में डाल देते हैं स्टैंडर्डाइज।
हाँ। कर लेते। हाँ। जी। हाँ, मुझे भी StockEdge से बहुत हेल्प मिलती है, मैं काफ़ी फ्रीक्वेंट विजिटर हूँ उसका, बाकी मैं सारी सर्विसेज यूज़ करता हूँ।
But
तो वो भी इम्पोर्टेंट, लाइक आज जैसे मैंने बोला कि पाँच साल पहले ये सब बहुत मुश्किल था, अब काफ़ी आपकी सर्विस की वजह से और बहुत सारी सर्विस की वजह से बहुत ईजी हो गया है।
या I am a Bloomberg subscriber for last I think sixteen years now, and मैं माइकल ब्लूमबर्ग का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ।
okay। जी।
मैंने ये पूरा जर्नी चालू किया StockEdge का उनकी बुक पढ़ के, ब्लूमबर्ग बाय ब्लूमबर्ग।
हाँ। जी।
आपने पढ़ी है वो बुक कभी?
नहीं, मैंने पढ़ी नहीं, मतलब उनको जी।
आप प्लीज़ पढ़िएगा वो, मतलब आप इतने इंस्पायर होंगे ना उस आदमी से।
जी।
Thirty nine year old leaving Salomon and then thinking about doing something which is so different, तो मज़ा आया बुक पढ़ के।
हाँ। हाँ। जी। हाँ। हाँ।
तो वहीं से मैंने जर्नी चालू की। मैंने देखा है एक डेढ़ लाख रुपया महीना हम लोग पे करते हैं उसका, ठीक है, और एक आम आदमी है ना उसको साल का दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार रुपया पे करने में ट्रबल है।
हम्म। हाँ। जी।
तो मैं लोगों को ये बोलता हूँ कि कम से कम दस पंद्रह हज़ार रुपया साल का एक बजट बनाओ, क्योंकि वो नहीं डालोगे और मल्टीपल प्रोडक्ट्स को नहीं सब्सक्राइब करोगे तो कैसे ग्रो करोगे।
हाँ। हाँ। तब तक नहीं होता। हाँ। मेरा मानना है कि वन परसेंट पोर्टफोलियो, और अगर बड़ा पोर्टफोलियो है तो एटलीस्ट ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट से वन परसेंट आपको देना चाहिए सब्सक्राइब करने में, इन सब चीज़ों में, क्योंकि अकेले इंसान नहीं कर सकता सब चीज़।
हम्म।
जितनी ये एज है, जैसे आपने कहा StockEdge, तो ये पूरा एज है ये।
हम्म। हम्म।
और ब्लूमबर्ग का भी मतलब जो डेटा है वो मार्केट में आज तक किसी को नहीं मिलता, स्पेशली फिक्स्ड इनकम साइड पे।
हम्म।
तो वो सब नहीं हो सकता अगर आप नहीं करोगे तो वो एज, और मार्केट में एज ही चीज़ है, इंफॉर्मेशन हुए।
देखिए दोस्तों, this is edge, this is the homework which is needed. और आपको तो पता है ना आप किससे कॉम्पीट कर रहे हैं। लोग जो इतना होमवर्क करके एज क्रिएट करके बैठे उनसे आप कॉम्पीट कर रहे हैं, तो थिंक अबाउट इट। चलिए सर आगे बढ़ते हैं।
हाँ।
अच्छा, मैं इनको बोल भी नहीं सकता हूँ कि ये आप मेरे यूजर्स को एक्सेस दे दीजिए, वरना बिकॉज ये इतना प्रोप्राइटरी और इतना खुद का काम है कि वो किसी के साथ दे भी नहीं पाएंगे। आप अगर देना भी चाहेंगे तो क्यों देंगे आप?
हाँ। और देने में भी मतलब काफ़ी मतलब वो लगता है मुझे मेंटेन करना पड़ेगा। जैसे आप भी जब पूरा StockEdge चला रहे हैं उसके अंदर बहुत सारे इश्यूज रहते हैं, कभी सर्वर डाउन हो जाता है, सपोर्ट प्रोवाइड करना है, तो वो सब मैं मैं अकेला मतलब फुल टाइम एम्प्लॉय वो उसी पार्ट टाइम में करता हूँ, तो सब में जाना नहीं है।
हम्म, सही बात।
जी। तो ये लास्ट स्लाइड है मेरा कि मैं क्यों लिखता हूँ, जैसे आपने पूछा कब स्टार्ट करा आ, लिखना, तो मैं लिखता इसलिए हूँ क्योंकि मुझे पूरा जो मैंने पढ़ा है उसको स्ट्रक्चर फॉर्मेट में सोचने में हेल्प होता है और जो बायसेस हैं मेरे वो इम्प्रूव होते हैं। अब मैं लिखता भी इसलिए हूँ क्योंकि मुझे जैसे जो भी पढ़ना चाहता है वो वैरायटी इंडस्ट्रीज़ पढ़ना चाहता है, एक इंडस्ट्री नहीं पढ़ना चाहता, तो वो मेरा हेल्प करता है कि अच्छा ये इंडस्ट्री नहीं पढ़ूंगा मैं नॉर्मली, तो एटलीस्ट मैं पढ़ता हूँ उसे बैठ के।
हम्म, हम्म,
और फोर्स करता है मुझे एक प्रोसेस फॉलो करने में कि एक तरीके जो, क्योंकि लिखने का भी एक फॉर्मेट होता है कि कुछ भी कहीं भी नहीं लिख सकते, वो होता है। और एक कम्युनिटी थोड़ी बिल्ड हो गई है लिखने से, काफ़ी लोगों से मिला हूँ, आप जैसे लोगों से मिला हूँ। ऐसे नॉर्मल अगर नहीं लिख रहा होता तो मैं कभी शायद आपसे लाइफ में नहीं मिल पाता।
हम्म,
और फिर अपनी मिस्टेक से भी लर्न होता है कि मैं चाह के पहले पढ़ सकता हूँ कि उस टाइम पे क्या सोच रहा था मैं, और पता लगता है कि सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है investing का, तो उससे हेल्प होता है वो सब।
हम्म, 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 सही है, सही है। तो आपका ब्लॉग में चलते हैं, है ना, नेक्स्ट वहाँ से चीज़ों को उठाते हैं, बिकॉज आज मौका मिला है तो मैं छोड़ूंगा नहीं आपको।
जी ठीक है।
There are lot of things which you have written and I have also read a couple of articles.
हाँ हाँ जी।
और आई थिंक रेड फ्लैग जो एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि अपने लोग पैसा डाल देते हैं किसी के बोलने पे, पर अपने रेड फ्लैग को नहीं देखते हैं और बाद में पता लगता है सामने तो निकल ही गया ऑलरेडी और हमको शेयर देके चला गया।
हाँ। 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 हाँ।
बहुत एग्जाम्पल्स हैं इन दिनों।
जी।
तो रेड फ्लैग्स कैसे आइडेंटिफाई करें, इसी में से अगर कुछ केस स्टडीज हम अगर ले सकें।
ठीक है। तो रेड फ्लैग मेरा ज़्यादातर कंपनी में रहता है। तो अगर आप ये सिगाची इंडस्ट्रीज़ का मैंने लेटेस्ट ब्लॉग डाला है, तो उसमें अगर आप देखोगे तो रेड फ्लैग तो पहले पता कैसे करना है।
हम्म, हाँ, हाँ। हम्म,
तो रेड फ्लैग मतलब मेरा भी अभी पूरा, मैं अपने आप मतलब मैं बोल नहीं सकता कि मुझे फॉरेंसिक और रेड फ्लैग आइडेंटिफाई करना हंड्रेड परसेंट आता है, मैं सीख रहा हूँ।
हम्म,
बट जो मैंने सीखा है उसके हिसाब से कि अगर आप देखो कि प्रमोटर्स यूजुअली क्या पैटर्न होता है निकालने का कि वो सैलरी लेंगे, सैलरी के साथ जैसे आप जैसे कॉर्पोरेट है, हेडक्वार्टर्स है, वो उन्होंने किसी और प्राइवेट कंपनी से ख़रीद रखा होता है, वो कम, प्रमोटर ओन करता है, वो अनाप शनाप रेंट पे लिस्टेड कंपनी को रेंट आउट कर देता है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो आप देख देखना चाहिए आपको फाइनेंशियल्स में कि रेंट कितना इंक्रीज हो रहा है और कंपनी के प्रेमाइसेस, मैन्युफैक्चरिंग कौन ओन करता है, वो आ, कौन रेंट पे ले रहा है उसे, कि वो आपको एनुअल रिपोर्ट्स पे जाके पता चल जाएगा और डीआरएचपी से पता चल, जो आईपीओ डॉक्यूमेंट्स होते हैं रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन से पता चल जाएगा।
ओके। वो कैसे पता लगेगा? अच्छा।
तो अब जैसे आप सिगाची इंडस्ट्रीज़ का लोगे, जो मैंने ब्लॉग लिखा लेटेस्ट वाला, उसके अंदर लिस्ट होने से पहले कंपनी ने अपना नाम, आ, सारे ट्रेडमार्क्स, सारी एसेट्स जो गुडविल रिलेटेड होते हैं, पेटेंटेड प्रोसेस तक, और जो ब्रांडेड ब्रांड्स हैं वो सब प्रमोटर को बेच दी लिस्टिंग से पहले दो लाख रुपए में।
लिस्टिंग के पहले
आ, हाँ, और
दो। और कितना टर्नओवर था कंपनी का लिस्टिंग के बाद?
कंपनी का टर्नओवर ऐसे ही है, आई थिंक दो हज़ार तीन हज़ार करोड़ मार्केट कैप की कंपनी है, तो
2000 करोड़ की मार्केट कैप की कंपनी ने दो लाख में अपना नाम और एसेट प्रमोटर को बेच दिया।
हाँ अपना हाँ तो और कम, और उसका अब वो किराया लेते हैं यूज़ करने का वन परसेंट ऑफ सेल्स। तो वो सब फ्लैग्स होते हैं कि आप कि ये आप मतलब ऑब्वियसली सही तरीका नहीं है। और रेंट अगर आप देखोगे कंपनी का तीस परसेंट से साल में इंक्रीज़ हो रहा है, तीस परसेंट से रेंट कहीं भी वर्ल्ड में इंक्रीज़ नहीं होता किसी का भी।
बट इसमें इंस्टीट्यूशन शेयर होल्डर है,
हाँ, इंस्टीट्यूशन है, इत, इतनी ज़्यादा नहीं है बट है।
तो वो लोग को, वो लोग को बट जो हैं वो क्यों नहीं क्वेश्चन रेज करते हैं सब?
अगर आप कॉन कॉल्स पढ़ोगे तो बहुत बार रेज हुआ है, तो काफ़ी लोगों ने बोला है प्रमोटर्स को, तो अब वो बोलते हैं कि हम चेंज करेंगे, प्रॉफिट्स का कर देंगे सेल्स के मुकाबले, बट फिर भी प्रॉफिट्स करो आप या कुछ भी करो, वो सही तरीका नहीं है, क्योंकि अगर कंपनी ने बनाया है, कंपनी का ओन है, तो कंपनी के पास रहना चाहिए, किसी और पे सेपरेटली नहीं होना चाहिए।
हम्म। मैं एक चीज़ इसी पे एक डिस्कस करना चाह रहा हूँ, और अभी अपने सब रैंडम डिस्कशन करेंगे, ठीक है?
हाँ जी।
तो it's more of a casual conversation. Suppose कोई कंपनी है जिसने एक ब्रांड बिल्ड किया एक बिजनेस करके, ठीक है, अब वो ब्रांड को वो कंपनी यूज़ करने लगी दूसरे बिजनेसेस में जहाँ पर शेयर होल्डर कॉमन नहीं है,
जी। हम्म, हाँ।
तो प्राइवेटली हो सकती है या पब्लिक भी हो सकती है, मैं नाम नहीं लूँगा बिकॉज कलकत्ता की एक कंपनी है।
जी। जी।
तो अब आइडियली उस ब्रांड का तो कुछ लॉयल्टी देना पड़ेगा ना, तो दूसरी कंपनी यूज़ कर, वो नहीं दे रहा है, वो बोल रहा है कि भाई मेरा मैक्सिमम मैं मेजॉरिटी स्टेक होल्डर तो मैं ही हूँ, तो दूसरी कंपनी को भी तो फ़ायदा हो रहा है ब्रांड से, तो दूसरी कंपनी के शेयर होल्डर को प्रॉब्लम क्या है कि उनको भी तो फ़ायदा हो रहा है, नहीं तो अगर कोई और ब्रांड होता तो उनको बिजनेस में किक स्टार्ट नहीं मिलता।
हाँ, होनी चाहिए, रॉयल्टी होनी चाहिए। हाँ। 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 हाँ।
तो ये तो प्रमोटर भी गलत नहीं बोल रहा ना।
प्रमोटर गलत है, और ये मतलब इंडिया के अंदर ज़्यादा रिलेटेड, क्योंकि ज़्यादातर छोटे बिजनेस होते हैं, फैमिली रन बिजनेस होते हैं, तो उन्हें लगता है।
हम्म।
बट ये अगर आप इंडिया को अगर उस ग्लोबल स्केल पे कॉर्पोरेट गवर्नेंस करना है तो वो गलत है, क्योंकि आप जो मेन कंपनीज हैं, मेन कंपनी है जिसका आपने रॉयल्टी यूज़ वो यूज़ कर रहे हो, ट्रेडमार्क वगैरह, उसका माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को घाटा हो रहा है ना कि जो आना चाहिए रॉयल्टी वो नहीं आया, क्योंकि उनका उनका कोई होल्डिंग नहीं है सब्सिडरी के अंदर।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। दूसरे काम पे, करेक्ट, करेक्ट।
तो माइनॉरिटी शेयर होल्डर फ्रेंडली काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर इंडिया की कॉर्पोरेट गवर्नेंस को इम्प्रूव होना है। और ये मतलब इंडिया के अंदर ये नॉर्मल है, आप देखोगे बड़ी कंपनीज को छोड़ के जो बहुत ही लार्ज कैप है, ये छोटी कंपनीज में आपको ये चीज़ नॉर्मल दिख जाएगी ऐसा।
हम्म। अभी हिंडनबर्ग रिसर्च का रिपोर्ट है अडानी, will not discuss that, but एक कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रहे हैं कि भाई उस तरह के किसी ने विसल ब्लोअर ने डीप रिसर्च करके अपने बात बोल दी, ठीक है, इससे क्या at least Adani as a management थोड़ा अलर्ट हुआ होगा कि कल कोई भी कुछ और भी बोल देगा परसों।
जी। हाँ। जी। हाँ। जी। जी।
तो बाहर मैंने देखा है विसल ब्लोअर्स बहुत है, तो बाहर की कंपनी डरते बहुत है कि कोई भी आके कुछ मेरा डिस्क्लोज कर देगा तो मेरे स्टॉक प्राइस में उसका इम्पैक्ट आ जाएगा।
हाँ। हाँ। जी।
यहाँ के प्रमोटर को मतलब उनको थोड़ा वो होता है ना कि अरे जो करना कर ले।
तो इंडिया अगर आप देखोगे मार्केट कैप के हिसाब से भी, और जैसे मैंने बोला कि अगर आप सिर्फ लार्ज कैप 3.5 ट्रिलियन की जो stock market है, 90% वो लार्ज कैप्स में है।
Right.
तो India as a growing economy वो है, स्टॉक मार्केट भी मतलब इकोनॉमी ग्रो हो रही है, stock market से ज़्यादा ग्रो हो रही है छोटे उस स्केल पे।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो यूएस के अंदर अगर आप देखोगे फ्री फ्लोट जिसे बोलते हैं कि प्रमोटर्स के अलग, अलग से पब्लिक का कितना होल्डिंग है, वो बहुत ज़्यादा है।
हम्म।
प्रमोटर होल्डिंग 75% कहीं बहुत कम कंपनीज में रहता है, uh, इंडिया के अंदर वो ज़्यादा है।
हम्म हम्म।
तो इंडिया के अंदर ज़्यादातर जो स्मॉल कंपनी है वो फैमिली बिजनेस की तरह देखते हैं, जिसके अंदर लिस्टेड फैमिली बिजनेस समझ लो आप, वो लिस्टेड कंपनी पब्लिक कंपनी नहीं देख समझते अपने आप को।
हम्म।
तो होपफुली मेरा तो होप है कि इम्प्रूव होगा, और जैसे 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 मार्केट कैप बड़ी होती जाएगी तो विसल ब्लोअर भी आ, आने चाहिए, और जैसे शॉर्ट सेलिंग की रिपोर्ट्स भी आनी चाहिए। वो हेल्दी इकोसिस्टम होता है। और मेरे हिसाब से इंडिया की मार्केट ट्रूली फ्री मार्केट नहीं है। जैसे यूएस की मार्केट पूरा फ्री मार्केट है, वहाँ पर शॉर्ट सेलिंग रिपोर्ट भी अलाउड है, शॉर्ट करना भी अलाउड है। इंडिया के अंदर शॉर्ट सेलिंग अलाउड नहीं है।
हम्म।
इंडिया के अंदर थोड़ा विसल ब्लोइंग वगैरह प्रॉब्लम होती है। तो बट मेरे हिसाब से पाँच साल में दस साल में काफ़ी इम्प्रूव होना चाहिए।
सही है।
जी।
तो आपने इस कंपनी पे लिखा, आपके पास मैसेज या कॉल नहीं आया कि आप क्यों लिख रहे हैं हमारी कंपनी पे सब?
जी। वो सब होता है बट मैं उसमें जाना नहीं चाहता। और अ, हाँ हाँ।
<laughs> ठीक है, चलिए let's drop the discussion here, आगे बढ़ते हैं और डिटेल डिस्कशन करते हैं इस पे।
जी, तो इसमें यही सब चीज़ें हैं। और मेरा इरादा कभी ये नहीं है कि किसी कंपनी को नीचे दिखाना है, वो मैं बस अपना रिसर्च का पब्लिश कर रहा हूँ।
हम्म हम्म। हम्म।
और, और जैसे अगर आप carbon credits का भी लेंगे, जब मैंने करा था तो जी।
हाँ, ये इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इस पे चलने में ये बहुत ही वेग टॉपिक है, किसी को आज तक समझ में नहीं आया carbon credit होता क्या, वर्क कैसे करता है।
जी। जी।
और एक कंपनी है लिस्टेड, वो एसएमई में थी, उसके बाद मेन बोर्ड पे आ गई, क्या ज़बरदस्त रिटर्न। इसका कल न्यूज़ आया था I think के आई के ई के आई, हाँ, कि मैनेजमेंट बोल रहा है कि हमने, सॉरी ऑडिटर बोल रहा है कि इन्होंने रेवेन्यू ओवर एस्टिमेट किया है।
जी। ई क्या है? जी। हाँ।
ये कॉन्सेप्ट पूरा बताइए carbon credit का।
तो carbon credit क्या होता है कि आ, तो एक carbon credit basically nineteen nineties में यूएस ने क्लीन एयर एक्ट निकाला था।
हम्म।
जैसे आप नाइन्टीज़ अगर आप पढ़ोगे तो एसिड रेन का बहुत प्रॉब्लम था।
हम्म।
आ, अब एसिड रेन गायब हो चुका है। तो वो क्यों होता था कि जो कोल जो प्लांट्स थे वो सल्फर एमिट करते थे और वो उससे एसिड रेन बनती थी। तो carbon credit बेसिकली क्या है, दो टाइप की होती हैं, वॉलेंट्री और मैंडेटेड।
हम्म।
तो मैंडेटेड कार्बन मार्केट्स होती हैं जहाँ गवर्नमेंट मैंडेट कर रही है। वो क्या करती है गवर्नमेंट की पावर इंडस्ट्री, कोल इंडस्ट्री में हमने कैप लगा दिए कि जैसे सौ का कैप लगा दिया, सौ से ज़्यादा आप कार्बन एमिट नहीं कर सकते, अगले साल हम इसे रिड्यूस करके नाइन्टी कर देंगे।
हम्म।
तो अब पूरी इंडस्ट्री पे कैप लगा हुआ है, तो आप किसी प्लांट ने इम्प्रूव कर लिया, पहले जैसे वो जैसे ट्वेंटी एमिट करता था, अब वो दस ही एमिट कर रहा है, तो उसको कैप का दस जो है वो एज अ क्रेडिट वो किसी और को सेल कर सकता है। अब जैसे कोई पावर प्लांट है वो इतना वो नहीं है और उसने कम नहीं करा तो वो किसी और इंडस्ट्री से कैप खरीद सकता है।
तो उसके लिए कॉस्ट हो गया, क्योंकि तुम पॉल्यूट कर रहे हो तो तुमको कॉस्ट देना पड़ेगा।
हाँ जी, और दूसरे के लिए वो बेनिफिट हो गया क्योंकि उसने इम्प्रूव कर लिया।
ओके, सही है।
तो वहाँ से कार्बन मार्केट शुरू हुई और आज के टाइम पे वॉलंटरी बहुत ही छोटी मार्केट है, आ, मतलब कुछ बिलियन डॉलर की मार्केट है ग्लोबली भी, और ईयू की मार्केट सबसे ज़्यादा है एडवांस्ड, वो भी वॉलेंट इनवॉलेंट्री मार्केट जैसे मैंडेटेड मार्केट जो बोलते हैं, कंपलसरी मार्केट, क्योंकि ईयू के अंदर कार्बन बहुत ज़्यादा मतलब प्रोग्रेस हुई हुई है, वहाँ की पॉलिसीज़ बहुत ज़्यादा एडवांस्ड हैं, उन्होंने हर इंडस्ट्री पे वो लगा रखा है मैंडेट, और वो सबसे ज़्यादा मतलब आगे हैं कार्बन से रिलेटेड में, एमिशंस में।
क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन वहीं से चालू हुआ था, तो ऑब्वियसली वहाँ पोल्यूशन लेवल अलग लेवल पे होगा।
जी। हाँ। हाँ, तो और वो सबसे ज़्यादा प्रोएक्टिव भी हैं। अगर आप अगर आप देखोगे वर्ल्ड के अंदर जहाँ भी नई एनर्जी या फिर कार्बन मार्केट से रिलेटेड या फिर नए जो लॉज आते हैं वो पहले ईयू के अंदर आते हैं और फिर वर्ल्ड में अडॉप्ट होते हैं।
प्रोएक्टिव भी है। हम्म, वो तो है।
तो तो ईयू की कार्बन मार्केट सबसे ज़्यादा एडवांस है। अभी इंडिया में खुलेगी, जैसे कंपलसरी कार्बन मार्केट बोलते हैं, जहाँ गवर्नमेंट बोलती है कि हमने कैप लगाया है आप पे और अगर आपने इम्प्रूव कर लिया तो आप किसी और को सेल कर सकते हो। तो उधर इन एज अ रिटेल होल्डर आप ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं कर सकते उधर। तो वॉलंटरी कार्बन मार्केट्स में आप कर सकते हो। और वॉलंटरी कार्बन मार्केट्स हो गई जहाँ पर जैसे आपने मैनग्रोव फॉरेस्ट लगाए हैं फॉर एग्जांपल।
हम्म।
अब मैनग्रोव फॉरेस्ट कार्बन सक करते हैं एटमॉस्फेयर से, तो आप एक कंसल्टेंट को हायर कर सकते हो जो अब जो अटेस्ट करेगा कि मैंने सब चीज़ चेक करी है, ऑडिटर बेसिकली ऑडिट करेगा और बोलेगा कि इतना कार्बन इन्होंने निकाला है। तो बहुत टाइप के कार्बन मार्केट होते हैं और इस ब्लॉग के अंदर शायद मैंने दिया भी है आ, कितने टाइप के होते हैं।
हम्म।
तो
ये ब्लॉग ओपन है क्या सबके लिए?
ये सबके लिए ओपन है और ये पूरा फ्री है।
वाह, ऑसम।
आ, तो ये बस मेरा पोर्टल है जहाँ पर मैं रिसर्च पब्लिश कर देता हूँ।
मैं इसका लिंक दे दूंगा दोस्तों इस वीडियो के नीचे, पढ़ना ज़रूर है।
तो ये 170 टाइप के carbon credits हैं जो हर चीज़ से रिलेटेड हैं, रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड, फॉरेस्ट्री से रिलेटेड, एग्रीकल्चर से रिलेटेड।
हम्म।
अब इसके अंदर फॉरेस्ट्री वाला जो है वो सबसे ख़राब क्वालिटी का कार्बन क्रेडिट होता है, क्योंकि जैसे आपने जैसे फॉरेस्ट लगाया और आपने अप्रूव करा दिया, कार्बन क्रेडिट बिक गया। अब वो हर कोई तो आके मॉनिटर नहीं कर रहा दिन भर की फॉरेस्ट वहाँ पर है कि नहीं है। वो फॉरेस्ट आपने काट दिया वुड और वो लेके बेच दी।
अच्छा।
हाँ, तो वो सबसे ख़राब क्वालिटी का होता है। और अच्छी क्वालिटी के होते हैं जो एक्चुअली जैसे कार्बन कैप्चर इकोसिस्टम जो होता है, प्लांट लगे होते हैं, कार्बन सक कर रहे होते हैं एटमॉस्फेयर से, तो वो सबसे अच्छी क्वालिटी का, क्योंकि वो एक्चुअली अप्रूव्ड होता है। आ, तो इसके अंदर बहुत सारे प्लेयर्स हैं, ऑफसेट एजेंसीज होती हैं, जैसे ई के आई जो हुआ वो कंसल्टेंट है और ऑडिटर टाइप का काम काम करता है। आ, बहुत सारी हो गई जो मार्केट की तरह काम करती हैं। आई ई एक्स जो है वो कार्बन मार्केट बनाने वाला है इंडिया के अंदर, एक्सचेंज की तरह।
अच्छा, अच्छा। वाह।
तो काफ़ी टाइप के पूरा value chain है, पूरा बहुत सारे प्लेयर हैं। तो इसके अंदर इंडस्ट्री का प्रॉब्लम ही यही है कि ट्रांसपेरेंसी और आ, किसी को बताना कि जो है वो स, वो सही है। और बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स भी फंसे हैं इसके अंदर, जैसे जेपी मॉर्गन का भी रिसेंटली आया था कि उन्होंने जो कार्बन क्रेडिट दिखाए थे, ख़रीदे थे, वो एक्चुअली उन्होंने मतलब स्कैम में आ गए थे कि उन्होंने दिखाए, उन्होंने ख़रीदे थे और जो बेच रहा था उन्हें वो आ, उन्होंने जो कार्बन दिखाया था वो एक्चुअली निकला नहीं था।
हाँ। हाँ। जाते हुए जेपी मॉर्गन जैसा ऑर्गेनाइजेशन फंसता है इस समय।
हाँ हाँ, तो जेपी मॉर्गन, डिज्नी वगैरह बहुत बड़े बड़े, आप अगर आप पढ़ोगे तो ज़्यादातर ट्रांसपेरेंसी ही प्रॉब्लम है। और अभी यू के अंदर जैसे मैंने बोला काफ़ी इम्प्रूव हुआ है, वहाँ पर भी कंपलसरी कार्बन मार्केट में ज़्यादा इम्प्रूव है। वॉलंटरी कार्बन मार्केट में मेरे हिसाब से किसी को इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। इनडायरेक्ट प्रॉक्सी प्ले अगर मिला, जैसे आई एक्सेस हो गया, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट उसके अंदर आपको सेकंड थर्ड प्रॉक्सी मिल जाएगा। बट ऐसा कोई इंडस्ट अभी मतलब डेवलप नहीं हुआ है investing के लिए इंडस्ट्री।
ओके। ये चाइना के अंदर में लोग ये बोलते हैं पोल्यूशन कम करने के लिए वो लोग फैक्ट्रियां बंद कर रहे हैं, उसका और इसका कोई रिलेशनशिप है क्या?
जी। तो चाइना के अंदर भी कार्बन मार्केट है, और one of the most advance carbon market है उधर, in terms of like EU का फर्स्ट आए तो चार चाइना के साथ थर्ड पे आएगा।
अच्छा।
और उधर भी उन्होंने जैसे, तो एक तरीका है बेसिकली गवर्नमेंट का लेवर है कि इंडस्ट्री को फोर्स करके एमिशन कम कराया जाए, तो उधर भी अच्छा है।
अच्छा।
तो इंडिया के अंदर अब आने वाला है गवर्नमेंट मैंडेटेड, तो
अच्छा। तो हर इंडस्ट्री के लिए फिर अलग बेंचमार्क्स होंगे, ऐसा नहीं है कि कॉमन कर दिया कि भाई।
हाँ अलग बेंचमार्क्स होंगे, नहीं कॉमन नहीं होंगे। तो स्टील इंडस्ट्री का अलग से आएगा, कार्बन के अंदर अलग से है।
हम्म।
और वो क्या करते हैं, वो देखते हैं कि इस साल कितना एमिट करा है इस पूरी इंडस्ट्री ने मिला के, उसे बेंचमार्क बना देते हैं।
हाँ।
और वो हर मतलब हर कम हर इंडस्ट्री का देखते हैं कितना आउटपुट है और आउट हर मैन्युफैक्चरिंग में कितना लगता है।
कैसे मेजर करते हो कि क्या कितना एमिट किया?
तो जैसे स्टील का कैलकुलेशंस हैं कि एक टन स्टील बनाने में इतना कार्बन एमिट होता है, तो वो हाँ वो बेंचमार्क कर देते हैं।
अच्छा। अच्छा, बेंचमार्क है वो एक, हाँ। मेजर तो करने का कोई तरीका नहीं है, तो बेंचमार्किंग है खाली।
हाँ वो वो तो बेंचमार्क कर रहे हैं।
तो ऐसी कोई लिस्टेड कंपनी है क्या इंडिया में जो काफ़ी ज़्यादा carbon credit एक्युमुलेट कर रखी है?
ऐसा ज़्यादा कोई भी नहीं है जो इंडिया के मतलब डायरेक्ट प्ले कोई नहीं है, इनडायरेक्ट हो सकता है। और मेरे हिसाब से वर्ल्ड में भी कोई ऐसी फंडामेंटली अच्छी कंपनी नहीं है कि जिसमें आप डायरेक्टली वो कर सकें।
हम्म हम्म। अच्छा।
बहुत सारी कंपनी हैं जो क्लेम करती हैं हम इसमें काम कर रहे हैं, बट बिकॉज इंडस्ट्री अभी इतनी डेवलप नहीं हुई हुई है तो वहाँ पर फंडामेंटली और मतलब सेफ के हिसाब से कोई इन्वेस्टमेंट लायक नहीं है।
ओके, तो ये जो कंपनी थी, ये इतना स्टॉक प्राइस बढ़ा इसका और कल एक बात भी आई है उसमें, वो क्या है?
जी। जी।
ये आपने कहा वो कंसल्टेंट है, पर कंसल्टेंट इतना पैसा कैसे कमा सकता है?
जी। तो मुझे आज तक समझ में नहीं आया उस कंपनी के बारे में। काफ़ी मतलब जब शेयर प्राइस बढ़ा और मुझे लगा कि मैंने मिस कर दिया उसे, तो मेरे ग्रीन एनर्जी से रिलेटेड है, काफ़ी समझने की कोशिश भी करी मैंने, नहीं करा।
<laughs> या
बट मैंने क्या करा, मैं एक वन ऑफ द चेक्स होता है कि कैश कितना कन्वर्ट हो रहा है। अगर आपने सौ रुपये का मुनाफा बनाया है तो उसमें से बैंक में आपके पास कितना आया एक्चुअली।
ओके ओके।
तो अगर आप देखेंगे ई के आई का, तो उसे बोलते हैं cash conversion.
हम्म।
तो कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशंस और एबिटडा कितना कन्वर्ट हो रहा है, तो ई के आई का सात परसेंट से भी कम है।
हम्म हम्म।
तो मतलब आपने देख, अगर आप देखोगे इस क्वार्टर भी आ, या पिछले साल का अगर आप देखोगे, तीन सौ अस्सी करोड़ रुपए उन्होंने क्या प्रॉफिट बनाया है।
हम्म। हाँ।
और अगर आप कैश देखोगे तो तीस करोड़ ही कैश था।
है?
तो तो वो पता नहीं किधर है।
बाकी पैसा कहाँ है? डेट डेटर में खड़ा है।
तो ए, तो मैं क्या करता हूँ, ये मेरा एक स्क्रीन में ये एक पॉइंट रहता है cash conversion कितना हो रहा है। तो ये फॉरेंसिक से रिलेटेड, मतलब एक्चुअल फॉरेंसिक नहीं बोल सकते इसे, बट एक तरीका है रेड फ्लैग पकड़ने का कि तो मैं देखता ही नहीं किसी कंपनी को जिसके अंदर पचास साठ मतलब मिनिमम इतना कन्वर्ट हो रहा है।
ओके।
वैसे अच्छा होना चाहिए सत्तर से ऊपर cash conversion, और इंडस्ट्री के हिसाब से भी डिपेंड करता है। फार्मा इंडस्ट्री में शायद कम हो, इंडिया में बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज हैं जिनका नब्बे परसेंट से भी ऊपर है। तो एक ये तरीका हो सकता है आपके लिए स्क्रीन करने में। तो मैं जो स्क्रीन नहीं करता, आर ओ सी वगैरह पे ज़्यादा स्क्रीन नहीं करता, मैं इन चीज़ों पे ज़्यादा स्क्रीन करता हूँ कि कैश किधर कन्वर्ट हो रहा है, अगर फ्लोट कितना है कंपनी का। तो अगर आप देखोगे मेरा एक फ्लोट का भी वो बना हुआ है कि कितने कितने शेयर्स हैं मार्केट के अंदर, आ, और कितना कितना कंपनी प्रमोटर के पास है, कितना पब्लिक के पास है।
हाँ हाँ।
ये आप देखोगे एक्स पब्लिक होल्डिंग का मतलब है कि पब्लिक को हटा के इंस्टीट्यूशंस, प्रमोटर वगैरह पे कितना है, तो 83%।
हाँ।
तो उससे आपको पता चल जाता है लो फ्लोट किधर है।
हम्म।
और लो फ्लोट बेसिकली तरीका है कि अगर किसी को पता चला नरेटिव वगैरह जैसे डिस्कवर होता है, लो फ्लोट वाले शेयर हैं वो ज़्यादा भागते हैं क्योंकि शेयर ही नहीं है मार्केट, और इंडिया में फ्रैक्शनल ट्रेडिंग का सिस्टम ही नहीं है, तो उधर आपको थोड़ा एडवांटेज मिल जाता है।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें हैं मेरी जिसमें बैठ के मैं देखता हूँ। तो ये टेक्निकल से बॉरोड है, लो फ्लोट वगैरह, वॉल्यूम वगैरह सब उधर टेक्निकल्स वगैरह से बॉरोड है। आ, तो
और क्या होते हैं इस तरह के पैरामीटर्स जो आप फंडामेंटल एज ए रेड फ्लैग के लिए इवैल्यूएट करते हैं?
तो आप देख सकते हो related party transactions, rent आप इंक्रीज देख सकते हो कि कैसे इंक्रीज हो रहा है रेंट, अगर आ, हर साल कितना परसेंट रेंट इंक्रीज होता है, सौ तीस परसेंट रेंट इंक्रीज होना नॉर्मल बात नहीं है, आ, क्योंकि नॉर्मल रेंट कितना हो, पाँच परसेंट पाँच छः परसेंट इंक्रीज होता है साल में।
okay, पाँच छः परसेंट हाँ। हम्म।
आ, तो अगर तीस परसेंट रेंट इंक्रीज है तो मतलब फ्लैग है कि इन्वेस्टिगेट करना चाहिए आपको, देखना कि किधर है। और सब्सिडरी ट्रांजैक्शंस कितने हैं, बहुत बार होता है कि प्रमोटर की पब्लिक लिस्टेड कंपनी है, सब्सिडरी बिजनेस कर रही होगी और सब्सिडरी का बिजनेस मार्केट कैप से ज़्यादा होता है, तो वो सब प्रॉब्लम्स हो सकती हैं कि वो जो बेसिकली जो पब्लिक लिस्टेड कंपनी है वो बस पास थ्रू कंपनी है ना, असली काम सब्सिडरी में हो रहा है अनलिस्टेड में, तो वो सब बैठ के देखना पड़ता है।
हम्म। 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 हम्म।
और मेरा भी मतलब इतना डीप, मतलब मैं माहिर नहीं हूँ इसमें, बट मैं सीख रहा हूँ।
हम्म।
जैसे मैंने बताया कि वो सारी स्किल्स जो हैं वो सीखनी है, आ, क्योंकि investing एटलीस्ट तीस साल की जर्नी है आ, मेरे लिए एटलीस्ट। अभी मैं तीस ट्वेंटी नाइन का हूँ तो
आपके लिए बहुत टाइम है, पचास साल की जर्नी है।
हाँ हाँ, तो उतना टाइम तक अगर आप ये है आप सीख लोगे तो वो लाइफ लॉन्ग आपका मतलब बेनिफिशियल है। इसलिए value chain भी अगर आपने सीख पढ़ना सीखा, अभी इन्वेस्टिगेट करा, छः महीने लगेंगे। अभी छोटे टाइम में लगता है कि अरे बहुत ज़्यादा है, बाकी जैसे मैं जब शिपिंग पढ़ रहा था तब बैंक भाग रहे थे, ऑटो भाग रहे थे, मुझे लगा यार मैंने ऑटो क्यों नहीं पढ़ा। हाँ, तो बट वो बाद में काम आएंगे।
<laughs> अच्छा, वो बात सही है।
हाँ हाँ।
बट कैसे सीख रहे हैं आप? What are you doing to learn all these things?
तो मेरा जैसे मैंने बोला मेरा सोर्स मेन उस बुक्स पे होता है, तो सी एफ ए मेरा वो रहा है, मैंने टू लेवल्स कंप्लीट कर ली हैं, थर्ड लेवल में करूँगा।
Hmm. Hmm.
बट किसी को अगर पढ़ना है तो सी एफ ए तो खैर पूरी उसमें जाता है, commodities, fixed income, alternative assets. अगर आपको सीखना है इक्विटी की बुक उठा लीजिए सी एफ ए की लेवल वन की, वो उसमें आप सीख सकते हो।
Hmm.
और मैं इन चीज़ों को ज़्यादा एडवाइस करता हूँ, C F A, C M T, अगर टेक्निकल सीखना है तो सी एम टी, फंडामेंटल्स वगैरह सीखना है तो सी एफ ए, क्योंकि लोग क्या करते हैं वो पीटर लिंच की बुक उठाएंगे या वॉरेन बफे की बुक उठाएंगे या किसी और की भी बुक उठा लेंगे, तो वो बुक्स के अंदर बहुत ही क्यूरेटेड होता है, स्ट्रक्चर्ड लर्निंग नहीं है कि बेसिक से एनुअल रिपोर्ट सीखना या फिर कोई प्रोग्राम ज्वाइन कर लेंगे।
Hmm.
तो उधर सी एफ ए नाइनटीन एटी से चला आ रहा है, एकेडमिक चीज़ है। अगर आपको जैसे डॉक्टर्स बनना सीखना है तो आप मेडिकल स्कूल जाओगे ना, आप किसी का किसी डॉक्टर की बुक थोड़ी ना उठाओगे कि मुझे सर्जरी कैसे करनी है।
बरोबर। वो उसके बाद की बात है।
हाँ हाँ वो बात की बात, वो एंसिलरी आ सकती हैं।
हाँ, एंसिलरी है वो, वैल्यू एडिशन।
हाँ जी।
बात सही है। अच्छा, वो टेक्निकल वाला उसमें चलते हैं एक बार, जस्ट टेंजेंट चेंज करते हैं।
जी जी
आपने बताया था उस स्टॉक में कि मैंने टेक्निकल देख के एग्जिट, तो क्या बेसिस था वो, कौन सा स्टॉक था?
जी। तो ऑल कार्गो।
ऑल कार्गो, हाँ ऑल कार्गो ही देखते हैं। तो आप क्या करते हैं, आप अपने स्टॉक्स को यहाँ पर ट्रैकर में डाल देते हैं क्या?
हाँ मेरे पास काफ़ी वो रहते हैं कि स्टेज वन वगैरह स्पेशल सिचुएशंस रेलवेज तो मैं सबका बना रहा हूँ।
ओ
तो अब ऑल कार्गो के अंदर आप देखोगे तो मेरे हिसाब से ये ट्रेंड लाइन थी।
अच्छा।
ये जो सेलिंग आई थी रिजल्ट वाले डे की सेलिंग, और मैं वीकली चार्ट देखता हूँ, मैं उससे कम नहीं देखता क्योंकि नॉइज़ वगैरह ज़्यादा होती है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो ये सेलिंग आई तो, और ये अगर आप देखोगे ये सपोर्ट लाइन थी, तो इस वीक की जो क्लोजिंग है वो इससे कम हुई है। तो टेक्निकली जो मुझे लगता है वो नीचे आएगा शेयर, और मेरी बाइंग प्राइस ऐसे ही है ढाई सौ के आसपास एवरेज।
हम्म। हम्म।
तो बट फंडामेंटली मुझे लगता है सस्ती कंपनी है। आ, जो उनकी जो सब्सिडरी है गति, वो लॉस मेकिंग थी जब उन्होंने एक्वायर करी, वो अब प्रॉफिट वगैरह बना रही है, तो शायद ऊपर जाएगा। आ, वो सब मुझे पता नहीं। तो मैं क्या करता हूँ, अगर मेरी बहुत बड़ी पोजीशन है इसके अंदर, मैं वेटेज कम कर लूँगा।
आ
हाँ, तो उससे मेरा ये होता है कि जो ढाई सौ पे खरीदा था, यहाँ पर दस बीस परसेंट जितना भी है वो बन गया, वेटेज कम हो गया। अगर वो नीचे आया मैं दोबारा ऐड कर लूँगा। अगर इससे ऊपर क्लोज हुआ, ये ये जो ट्रेंड लाइन है यहाँ से ऊपर कहीं इधर गया है, वीकली क्लोजिंग 500 के आसपास हुई, मैं वेट बढ़ा दूंगा, फिर फिर original position.
हम्म। फिर आप ले लेंगे तो you will not regret जो बेच दिया यहाँ पे, क्योंकि बाकी जो एटी परसेंट नाइन्टी परसेंट है उसमें तो दाम बढ़ी है।
हाँ हाँ हाँ, तो वो मेरा इंकॉर्पोरेशन हुआ है ये पिछले आठ दस महीने के अंदर।
सही है, फ़ायदा हुआ है।
आ, और ये हाँ, अगर पहले आप मुझे एक साल पहले अगर पूछते तो मैं कुछ भी नहीं करता, वो बारह परसेंट दस परसेंट का पोजीशन वो नीचे गिरता रहता, वो पूरा जो से खरीदा उस पर आ गया था और कोई मतलब प्रॉफिट नहीं होता।
हाँ हाँ हाँ।
बट अब मैं बेच के ऊपर
कोई एक एग्जांपल बताइए स्टॉक का जिसमें आपने एक्चुअली ऊपर बेच दिया था थोड़ा सा और वो नीचे आ गया।
जो थोड़ा सा ऊपर बेचा, तो बोरोसिल रिन्यूएबल मेरा काफ़ी सही रहा है।
हाँ हाँ, this has been your favourite stock for some time.
आ, हाँ, तो ये एनालिसिस है। तो इसके अंदर फंडामेंटली मैंने टेक्निकल नहीं करा था, फंडामेंटली मुझे पता था कि अगर आ, उनकी ड्यूटी गई तो उनको मार्जिन्स कम होंगे। और ये आप देखोगे ये इस इस एरिया पे मैंने ज़्यादातर स्टॉक निकाला है सात सौ से आठ सौ के बीच में, मैंने ख़रीदा था सत्तर के आसपास।
हम्म, क्या बात है।
और तो इधर मैंने ट्वीट वगैरह भी करा था कि अब मत ख़रीदो इसे, ये काफ़ी मतलब ओवर वो है। तो अब आप देखोगे ये नीचे आया, मेरा हिसाब से साढ़े तीन सौ पे आ जाना चाहिए था, बट काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है, इतना भी नीचे नहीं आया है। तो ये बॉक्स ब्रेक करा इसने, अभी इस मेरे हिसाब से साढ़े तीन सौ पे आना चाहिए।
बट शायद यहाँ से रिवर्स हो जाए, मुझे पता नहीं।
तो स्टॉक का फेयर वैल्यू कैसे निकालते हैं कि अब ये ओवर वैल्यूड हो गया from a fair value perspective fundamentally?
तो मैं, मुझे अब जैसे एटलीस्ट मैं दो क्वार्टर तक जज कर सकता हूँ, वो भी मतलब हेजी जज होता है। uh, मुझे लगता है कि दो क्वार्टर के बाद की कहानी किसी को भी नहीं पता होता मार्केट में।
हम्म
uh, तो दो क्वार्टर मैं एक फेयर वैल्यू देखता हूँ कि प्रॉफिट्स कितने होंगे, कैश कितना आएगा और अर्निंग ट्रिगर प्ले आउट हो चुका है कि अभी और है। अब फॉर एग्जांपल इसी स्टॉक के अंदर आ, इनका जो कैपेसिटी है वो 400 टन पर थी, अब नई फर्नेस आई है तो हज़ार टन पर एनम की कैपेसिटी हो गई है।
हम्म
अगर आप रिसेंट कॉन कॉल पढ़ोगे तो उसके अंदर जो गैस प्राइसेस हैं वो उसको हटा के इन्होंने फर्नेस ऑयल यूज़ करा था तो गैस की मार्जिन थोड़े स्टेबल रहे इनके, बट मार्जिन कम जा रहे हैं क्योंकि ड्यूटी चली गई है। और जो इन्होंने जर्मनी में प्लांट एक्वायर करा है उसको ये second quarter first quarter Q one में अ, अभी जो आएगा नेक्स्ट ईयर का, तो अप्रैल से लेके जून के बीच में बंद कर देंगे उसको रिपेयर करने के लिए। तो टोटल तो अगर आप सब देखोगे तो गैस के प्राइसेस यू यू में कम जा रहे हैं, तो second quarter of next year तक सारी ये परेशानियाँ चली जानी चाहिए। फुल जो एस जी थ्री का जो उनका नई फर्नेस है उसका पूरा का पूरा वैल्यू ऐड होगी टॉप लाइन के अंदर। ई यू का जो प्लांट है वो दोबारा आ जाएगा, उसकी जो मार्जिन है वो सिंगल डिजिट चल रहे हैं गैस प्राइसेस की वजह से, वो गैस प्राइस कम जा रही है ई यू के अंदर तो वो सही हो जाएगी इनकी। तो अब वो अर्निंग ट्रिगर है मेरे लिए, मैं उसे अर्निंग ट्रिगर बुलाता हूँ कि आपका स्ट्रेस में चल रहे थे आपके फाइनेंसेस, बहुत सारी चीज़ों जो भी वजह था वो सारे फिक्स हो जाएंगे। तो टॉप लाइन तो आपकी बढ़ेगी बढ़ेगी क्योंकि आपकी प्रोडक्शन इंडिया की डबल से ज़्यादा हो गई, अ, और ईयू का जो था वो भी इम्प्रूव होगा और मार्जिन आपके थोड़े शायद और इम्प्रूव हो जाएं। तो अगर इस, तो इस फिर मैं देखता हूँ वैल्यू कि उसका प्रॉफिट कितना आ सकता है, कैश कितना कन्वर्ट हो सकता है, और फिर उसका पीई के हिसाब से या ईवी एबिटा के हिसाब से अगर सस्ते में है, मेरे लिए मार्जिन ऑफ सेफ्टी इंपॉर्टेंट है, तो उसमें मैं दोबारा ख़रीद लूँगा या फिर नहीं खरीद लूँगा।
तो E PE and EV by EBITDA.
हाँ, ईवी बाय एबिटा या फिर ईवी बाय कैश कैश फ्लो वो डिपेंड करता है। पीई मतलब ईपीएस जो है अकाउंटिंग नंबर है, तो तो आप उसको मैनिपुलेट कर सकते हो, बट कैश को मैनिपुलेट करना थोड़ा मुश्किल रहता है।
तो अगर कैश खाली मुझे देखना है, कैश के हिसाब से वैल्यूएशन करना है तो EV EV by CFO से, तो जनरली कंपनी का जो हिस्टोरिकल रहा है उसका जो एवरेज है, अगर उससे बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया तो महंगी है, उसके पास आ गया आसपास तो is a reasonable value.
हाँ, EV by CFO, cash flow from operation.
Can we assume that?
हाँ, और उसका लॉन्ग टर्म भी आपको देखना चाहिए कि कहाँ क्या रहा है, क्योंकि बहुत सी कंपनीज होती हैं वो हाई वैल्यूएशन भी रहती हैं लाइफ टाइम।
Okay. और अगर
अब जैसे हाँ एशियन पेंट्स हुआ, अब यूएस में अगर आप लोगे एनवीडिया करके सेमीकंडक्टरी कंपनी है, हमेशा हाई वैल्यू रही है, अ, तो उसमें आपको फिर अगर ये नॉर्मल नहीं लग सकते, आपको देख जज करना है कि लॉन्ग टर्म ट्रेजेक्ट्री भी क्या है, एवरेज क्या है लॉन्ग टर्म ट्रेजेक्ट्री का, और फिर उसके हिसाब से जज करना है।
हम्म एशियन पेंट्स है, हाँ हाँ हम्म समझ गया। अच्छा, ये एक लास्ट सेक्शन करते हैं, क्योंकि ये भी समय मांगेगा, वो है portfolio construction.
जी। जी।
कि जब हम लॉन्ग टर्म वेल्थ की बात करते हैं तो इंडिविजुअल स्टॉक्स तो ऑब्वियसली रेलेवेंट है।
जी।
तो अगर मुझे पोर्टफोलियो क्रिएट करना है तो कितने स्टॉक होने चाहिए पोर्टफोलियो में, हर इंडस्ट्री में कितना बड़ा एक्सपोजर होना चाहिए, पर स्टॉक में कितना बड़ा एक्सपोजर मैक्सिमम हो सकता है, क्या मुझे कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो करना चाहिए जहाँ पर मैं बोलूँ कि मैं दस ही स्टॉक में करूँगा, लेकिन कोई एक स्टॉक होगा जो बीस परसेंट एक्सपोजर भी हो सकता है, बिकॉज़ बड़ा पैसा उसमें बनेगा, या मुझे डाइवर्सिफाई करना चाहिए तो what should be that number, कहाँ तक डाइवर्सिफिकेशन होना चाहिए?
जी। जी। हाँ। हाँ। तो वो डिपेंड करता है हर किसी के ऊपर मेरे हिसाब से, आ, और डिपेंड करता है आपका रिटर्न रिक्वायरमेंट क्या है, क्योंकि आपका गोल हो सकता है कि आपको छः करोड़ बनाने हैं, दस करोड़ बनाने हैं, तीस करोड़ बनाने हैं, सौ करोड़ बनाने हैं।
हम्म।
अब हर किसी की अलग रिक्वायरमेंट है और आपका स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है एक करोड़, दस लाख, एक लाख, आपके ऊपर है।
हम्म हम्म। हम्म।
अब आपको क्या देखना है कि अगर आपको जैसे एक करोड़ बनाना है और आपका स्टार्टिंग पॉइंट दस लाख है तो आपको टेन एक्स चाहिए। अब टेन एक्स किस टाइम पीरियड में चाहिए?
हम्म।
दस साल में चाहिए, पाँच साल में चाहिए, बीस साल में चाहिए?
हम्म। हम्म।
दस साल में चाहिए तो पच्चीस परसेंट का कैगर होना चाहिए, अगर पंद्रह साल में चाहिए तो पंद्रह अठारह परसेंट का कैगर आना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो उसके हिसाब से फिर आपको रिस्क लेना है। बहुत से लोग क्या करते हैं जो मैं मेरे हिसाब से कि वो सारा सारा एक में डाल देंगे कि भैया मुझे जल्दी पैसा चाहिए।
हम्म।
investing लॉन्ग मतलब स्पोर्ट है, आप धीरे धीरे खेलना चाहिए और डाइवर्सिफिकेशन फिर वहाँ से करना चाहिए कि आपका कितना रिस्क लेना है।
हम्म।
सो स्टार्टिंग पॉइंट होना चाहिए आपका गोल, कितना टाइम पीरियड है, और फिर कैलकुलेट करो आपका रिटर्न कितना रिक्वायरमेंट है।
हम्म। हम्म।
फिर उससे आप एडजस्ट करिए कि आपका रिटर्न रिक्वायरमेंट अगर बारह परसेंट है तो आप कितना टाइम दे सकते हो मार्केट को।
हम्म।
अगर आप हफ्ते में बीस घंटा दे सकते हो तो आप ठीक है, आप कर सकते हो मार्केट investing. अगर आप नहीं दे सकते टाइम, आप पे नहीं है टाइम, तो फिर आपको म्यूचुअल फंड का राउट लेना चाहिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड में बारह, अगर दस साल में पंद्रह साल में चाहिए बारह परसेंट एवरेज मिल जाना चाहिए। तो उसके हिसाब से आपको जज करना है। और फिर
सर टिपिकली जो मैंने लोगों से बात की है उनका ये रहता है कि भाई मेरे को सी ए जी आर पंद्रह सोलह परसेंट चाहिए फॉर एवर।
जी। जी जी।
ठीक है, आज मैं सपोज मेरे पास पाँच ही लाख रुपए डालने की कैपेबिलिटी है, बट क्योंकि मैं मंथली कमा रहा हूँ, कुछ तो सेविंग्स कर रहा हूँ, तो मैं चाहता हूँ हर महीना थोड़ा थोड़ा जो है डालता रहूँ और ये मेरा पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट सी ए जी आर होके ये कुछ, कुछ करोड़ में कन्वर्ट हो जाए।
हाँ। हाँ। जी। जी। जी।
तो वो मेंटालिटी अगर किसी का है तो उसको कैसे अप्रोच करना चाहिए?
तो उसको अगर फुल फॉरएवर करना है और फिर उसका अगर को कितना टाइम दे सकता है, अगर वो बीस घंटा दे सकता है तो खुद का पोर्टफोलियो मैनेज करिए हफ्ते का।
बीस घंटा हफ्ते का इतना टाइम नहीं देता आदमी।
अगर नहीं दे सकता तो म्यूचुअल फंड का राउट दीजिए। और इंडेक्स में अगर आप देखोगे सेंसेक्स, सेंसेक्स भी अगर आप लोगे बीस साल में बारह बारह तेरह परसेंट मिला है।
बारह से तेरह परसेंट सी ए जी आर दिया है। हम्म।
हाँ, तो अगर आप सेंसेक्स के अंदर ही आप अगर उसमें ही इंडेक्स के अलावा अगर आप म्यूचुअल फंड का राउट पकड़ लोगे तो म्यूचुअल फंड को रिसर्च करना ईजी है कि क्योंकि एक तो बहुत सारे म्यूचुअल फंड नहीं है, मतलब ए एम सीज़ हैं, आप ए एम सीज़ को रिसर्च कर लो कि कौन किसकी कितनी है। और म्यूचुअल फंड में भी आपको मैनेजर को रिसर्च करना है कि कौन चला रहा है उस म्यूचुअल फंड को, उसका स्टाइल आपके स्टाइल से मैच करता है, आपकी एक्सपेक्टेशन से मैच करता है कि नहीं। जैसे क्वांट म्यूचुअल फंड है, उनका स्टाइल बहुत डिफरेंट है पराग पारेख से।
करेक्ट।
तो आपका अगर आप वैल्यू investing चाहिए तो आप पराग पारेख पे कर सकते हैं। अगर आपको मोमेंटम या क्वांट से रिलेटेड है या उससे रिलेटेड है कि मार्केट का कैसा वो चल रहा है तो आप क्वांट्स कर सकते हो। ऐसे मोमेंटम बेस्ड फंड्स भी हैं, बॉन्ड फंड्स भी हैं, फिक्स्ड इनकम है, वैल्यू ओरिएंटेड है, तो उस स्मॉल कैप मिड कैप तो उस पर होना चाहिए। मेरे हिसाब से जब मैं म्यूचुअल फंड करता था तो मेरा चार से ज़्यादा नहीं रहता था और मेरा ज़्यादातर एनालिटिक्स म्यूचुअल फंड पे था कि अगर मैं फंड्स ले रहा हूँ तो उसके अंदर ओवरलैप नहीं होना चाहिए पच्चीस परसेंट से ज़्यादा, कि अगर तीन फंड हैं और चौथे फंड के अंदर अस्सी परसेंट सेम है तो वो चौथा फंड यूजलेस है मेरे लिए।
हम्म। हम्म।
तो वो सब चीज़ें आप आराम से कर सकते हो। और उसके भी बहुत से अच्छे अच्छे टूल्स हैं फ्री में कि उन्होंने निकाल रखे हैं।
हम्म। हम्म।
आप दो म्यूचुअल फंड का नाम डालो, वो ओवरलैप बता देगा कितना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस हिसाब से होना चाहिए। तो आपके टाइम कितना दे सकते हो, कितना रिटर्न चाहिए आपको, उस पर बेस्ड है।
चलिए मान लेते हैं कि टाइम दे सकते हैं, तो इक्विटी में खाली बिल्ड करना है, तो अब इक्विटी में कैसा कंपोजिशन होना चाहिए पोर्टफोलियो?
जी। हाँ, उसमें मेरा तो रहता है कि टॉप फिफ्टीन कंपनीज अस्सी परसेंट पे रहती है और बाकी बीस में मतलब मेरे पास तीस स्टॉक होंगे जो छोटे छोटे पोजीशंस होते हैं, उनको मैं ज़्यादातर ट्रैक कर रहा होता हूँ या पर हाँ, तो मेरे पास अभी चौदह स्टॉक्स हैं, वो अस्सी परसेंट पे बेस्ड है।
ट्रैकर लिस्ट है वो बेसिकली। तो टोटल कितने स्टॉक्स है अभी आपके पास? चौदह है। मुझे याद है गौतम वैद के साथ मैं Face2Face किया था, तो उन्होंने मुझे बताया था कि 25 is the max advantage number of diversification, उसके बाद आपके पास डिसएडवांटेज चालू हो जाता है।
जी। हाँ। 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 जी।
You also believe that?
तो उसके आई वो मैथमेटिकली प्रूवन है कि अगर, क्योंकि डाइवर्सिफिकेशन बेसिकली रिस्क कम करता है आपके पोर्टफोलियो के अंदर।
Hmm. Hmm.
जो पोर्टफोलियो अगर आप एनालिटिक्स देखोगे तो पोर्टफोलियो स्टैंडर्ड डिविएशन, पोर्टफोलियो का शार्प रेशियो और पोर्टफोलियो का बीटा, ये तीन चीज़ें होती हैं जो इंपॉर्टेंट हैं portfolio construction के लिए।
Hmm. Hmm.
बीटा का मतलब है कि अगर निफ्टी आज एक परसेंट से मूव करा है तो आपका पोर्टफोलियो अगर डेढ़ परसेंट से मूव करा है तो आपका बीटा हायर है निफ्टी से। अगर उससे कम पे मूव करा है तो आपका बीटा कम है। तो निफ्टी जब गिरेगा तो आपका पोर्टफोलियो कम गिरेगा। और शार्प रेशियो और स्टैंडर्ड डिविएशन का मतलब है कि आप कितना रिस्क ले रखा है आपने पोर्टफोलियो के अंदर। तो वो सब भी इंपॉर्टेंट होते हैं और बहुत सारे टूल्स हैं कि आप, आप पोर्टफोलियो डालो, वो सब कैलकुलेट करके बता देते हैं। तो अगर आप 25 से ज़्यादा करते हो तो जो आपको छब्बीस स्टॉक ऐड करने का जो आपको बेनिफिट है वो रिस्क कम नहीं होता उतने से।
Hmm.
तो मेरे हिसाब से 20 के बाद भी मतलब वो कम, 21 के बाद वो बहुत ही रेयरली रिस्क कम होता है।
मेरे पास कई ईमेल्स आते हैं, लोग अपना पोर्टफोलियो भेजते हैं जिसमें एवरेज में सत्तर पचहत्तर स्टॉक होते हैं।
जी। हाँ हाँ।
एक बंदे का आया था मेरे पास 200 स्टॉक थे उसके पास।
बाप रे।
तो अब सपोज उसको हमको कोई रिकमेंडेशन देना है कि पहला एक्शन प्लान आपका ये होना चाहिए, तो with 75 stocks in the portfolio उस बंदे को पहला क्या काम करना चाहिए?
जी। जिसको समझते नहीं वो निकाल दो, जिसको एक बिल्कुल आइडिया नहीं है।
मोस्टली तो सब बिना समझ वाले होते हैं, ये फलाना ने बोल दिया डाल दिया, फलाना ने बोल दिया डाल दिया और पड़े रहते हैं।
हाँ। हाँ, तो उसमें आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। अगर आपका पोजीशन साइज़ कम है तो आपने जित मतलब रिसर्च आपने जो भी करी है ऐसी भी, अगर वो मतलब एक परसेंट का पोजीशन है वो दस गुना भी बढ़ गया, आपके पास दस परसेंट आया बस।
तो टॉप 25 जो है जिनमें आपका वैल्यू सबसे ज़्यादा है वो रख के बाकी नीचे के सारे बेच दो।
हाँ। हाँ। जी।
मतलब वो बेचने का जो कलेजा है ना, वो मतलब कल बेच दो और आदमी को बोल दो बेचने के बाद बोलना भी मत कि तूने क्या बेचा है, तभी बिकेगा, नहीं तो बिकेगा नहीं, क्योंकि लगेगा ये कंपनी में क्यों बेच रहा हूँ, फिर उसको अरे चालीस हज़ार रुपये तो डाला हुआ है, उसका बेच भी देगा तो तेरे क्या फर्क पड़ेगा, बेच दे।
हाँ। हाँ। हाँ, वो बिकेगा नहीं। और हाँ, और वो चालीस हज़ार रुपये आप अपनी जो मोस्ट मतलब टॉप वाली पोजीशन है जिसमें आपको सबसे ज़्यादा कन्विक्शन है उसमें डाल सकते हो आप। अ, तो मेरे हिसाब से तो मतलब पच्चीस से ज़्यादा होना, तीस से भी, मतलब तीस तक आप कर सकते हो, उसके बाद भी आप कोई बेनिफिट नहीं है।
ओके, और जो टॉप फाइव स्टॉक्स होंगे वो कितने परसेंटेज ऑफ पोर्टफोलियो होता है?
हाँ। वो चालीस परसेंट तक चला जाता है।
चालीस परसेंट चला जाता है।
चालीस। मेरा मतलब आ, मैंने जब पोर्टफोलियो छोटा था तब तक तो मैं पंद्रह अट्ठारह परसेंट भी डाल देता था एक एक पोजीशन के अंदर। अब मैं बारह परसेंट पे कैप कर देता हूँ कि दस बारह परसेंट में मतलब मुझे थोड़ा बहुत अनकंफर्टेबल होना लगता है।
अच्छा, और वो स्टॉक प्राइस अगर बढ़ गया उसका और वो बारह नेचुरली पंद्रह बीस हो रहा है तो प्रॉफिट बुक करेंगे।
तो प्रॉफिट में जैसे आपको टेक्निकल का दिखाया आ, तो अगर वो चल रहा है मोमेंटम में, मैं रहने दूंगा उसे, मैं उसे ट्रेल करता रहूँगा कि कुछ परसेंट पोजीशन में, जैसे अगर दस से वो पोजीशन बीस हो गई, डबल हो गया स्टॉक, तो दस परसेंट पोजीशन को मैं ट्रेल कर रहा हूँ या बारह परसेंट पोजीशन को मैं ट्रेल कर रहा हूँ।
आ, आ,
वो जब जब भी वो जैसे स्टॉप लॉस पे आएगा, मेरे जी टी टी ऑर्डर रहते हैं कि मैं, क्योंकि मैं पूरे टाइम तो मार्केट को देख नहीं सकता, तो मैं उस पर लगा देता हूँ, या तो एवरेज होता है या वीकली क्लोजिंग इससे नीचे नहीं आनी चाहिए, आई तो वो ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा बारह परसेंट पोजीशन, या बारह में से एक साथ नहीं सेल होगा तो आठ परसेंट सेल हो गया, बाकी चार परसेंट मैंने अगले दो हफ्ते में निकाल दिया, ऐसे करके।
समझ गया। अच्छा, मैंने जब जब अच्छे इन्वेस्टर्स लोग से बात की है ना, चाहे मेरे गुरुजी रमेश दमानी या विजय केडिया साहब के साथ मैंने इंटरव्यू किया था, तो मैंने देखा कि जितने भी अच्छे इन्वेस्टर्स हैं इन लोग का पर्सनल प्रोडक्टिविटी बहुत हाई होती है।
हम्म।
They know exactly how to manage their time, they have you know क्लस्टर्स में इन लोगों ने अपने आप को डिवाइड कर रखा है कि मैं ये करूँगा, फिर ये करूँगा, ये करूँगा।
हाँ। जी।
रस्टिक नहीं होते हैं। जैसे ट्रेडर्स बहुत रस्टिक टाइप के होते हैं, इन्वेस्टर्स आर वेरी मेथोलॉजिकल।
हाँ। हाँ।
तो आपका एक लाइफस्टाइल क्या है? How do you manage your time कि आपके पास समय आ जाता है कि ये सब करने का?
तो मेरा लाइफस्टाइल काफ़ी मतलब बहुत मुश्किल से होता है ये सब, क्योंकि investing के अंदर इस चीज़ों में काफ़ी टाइम लगता है और टेक्नोलॉजी में ज़्यादातर इसलिए यूज़ कर रहा हूँ कि मेरा उधर जितना मैं टाइम फ्री कर सकता हूँ अपना करूँ। तो मेरा भी जैसे आप, आप मतलब क्लस्टर रहता है कि सुबह काम होता है, मैं शाम को जब आऊँगा, जब टाइम मिलता है मुझे, तो मेरे दो तीन घंटे रोज़ के डिवाइडेड रहते हैं कि इतना रिसर्च करना ही करना है इसमें। और मेरी ज़्यादा कुछ लाइफ में मतलब है नहीं, कोई मतलब फैमिली नहीं है या फिर किड्स नहीं है, तो उसमें इतना टाइम जाता नहीं है मेरा। तो इसलिए थोड़ा बहुत इंडिविजुअल लाइफस्टाइल है तो उसमें हेल्प हो जाती है। बट बहुत ही ट्रैकिंग रहता है मेरा पूरा लाइफस्टाइल कि इस घंटे से इस घंटे तक ये काम करना है, ये घंटे पे आधा घंटा मिलता है, ये घंटे पे डिनर करना है। और मैं काफ़ी कंबाइन करता हूँ चीज़ों को, जैसे नॉन प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़, और मैं मल्टीटास्किंग करता हूँ नॉन प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ के ओनली के लिए। जैसे खाना खाते हुए कोई इंटरव्यू देखना है तो मैं वो देख लूँगा।
अच्छा, अच्छा,
नेटफ्लिक्स को मैंने सब्सटीट्यूट कर दिया है इन चीज़ों से। तो नेटफ्लिक्स भी, और मैं ट्रैक करता हूँ एक्चुअली कि मेरा जैसे फ़ोन में ट्रैकर्स हैं, डिजिटल ट्रैकिंग ऐप्स होती हैं कि आप किस ऐप पे कितना टाइम दे रहे हो, तो उस पर भी वो लिमिट्स रहती हैं कि अगर Twitter पे दिन में एक घंटे से ज़्यादा है तो वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा।
बरोबर, अच्छा।
तो ये सारी चीज़ें मैंने इम्प्लीमेंट कर रखी हैं वो सब करने के लिए कि मैं कंस्ट्रिक्ट रहूँ, क्योंकि बहुत ईजी होता है कंसिस्टेंसी लूज़ करना, बट काफ़ी मुश्किल है uh, उसमें भी। बट मैं जैसे अगर आपको फॉर एग्जांपल न्यूज़ वगैरह नहीं सुनता मैं ज़्यादातर, मैं मैं न्यूज़ देखता भी नहीं हूँ, मेरा सारा का सारा न्यूज़ मुझे न्यूज़ लेटर से मिलता है। तो मैंने ब्लूमबर्ग के न्यूज़ लेटर्स, इंडियन मार्केट में थोड़े बहुत न्यूज़ लेटर्स हैं, स्पेस रिलेटेड न्यूज़ लेटर्स जो स्पेस इंडस्ट्री अगर मैं ट्रैक कर रहा हूँ, उससे मुझे न्यूज़ मिलती है। uh, मैं कभी न्यूज़ देखता नहीं, uh, और यही सब रहता है।
और इवेंट्स वगैरह अटेंड करते हैं?
इवेंट्स भी मतलब काफ़ी कम, uh, और ज़्यादातर मैं ऑनलाइन ट्राई करता हूँ, और यही रहता
हम्म, सही है, सही है।
जी।
What a fun, lovely interacting with you, Tariq.
Thank you.
I think, uh, what you have given to us is, uh, there is no value to what you have given to us.
Ji.
आपको रियलाइज भी नहीं हो रहा होगा कि आपने क्या दे दिया।
नहीं, तो जो मैं कर रहा हूँ वो बताया बस।
तो जो ये कर ले, जो आप कर रहे, I think this is the real path of investing nirvana people can reach.
जी। Ji.
And I can clearly see that, uh, you are very happy in what you are doing. That is most important.
या Yes, because अगर नहीं एंजॉय कर रहा होता तो वो काम जैसे लगता वो।
You are enjoying it.
इसमें मुझे कभी investing में जितना भी एफर्ट लगती है, कभी भी ये नहीं लगा कि आ, मैं परेशान हो गया या थक गया, कभी थकान महसूस नहीं हुई investing करते हुए।
सही है।
Thank you so much, and I wish to remain in touch with you and learn more from you.
Thank you. Same here, and thank, thank you for calling me.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए। एज यूजुअल सेम चीज़ रिपीट करूंगा, लास्ट तक रुकें तो अपने आप को शाबाशी दीजिए, because this is real wealth you have garnered today. And, uh, जो भी प्रोसेस, uh, Tariq ने बताया, जैसे बताया, इसको यूज़ कीजिए। I think this is very powerful. I am going to take lot of inputs from this video. मैं भी अपनी ना investing के जर्नी को और बेटर करने में अभी उतरा हूँ। I am also learning a lot. I have been a trader, फिर swing trader. Now I think I have reached the point where अब वो ट्रेडिंग वाला माइंडसेट को मेरे को थोड़ा सा डाइल्यूट करना है और investing की तरफ जाना है। So that's why learning from 28 year old, 29 year old is giving me, uh, feeling like that I should also become that and start the journey of learning once again. So thank you, uh, for watching this video, and I hope you will share this video with your friends and family. Thank you. Bye-bye.